CBSE CLASS 10 maths जो 2020 में पेपर आया है उसके सॉल्यूशन देख रहे हैं। ये कोड है, आपके पास सीरीज नंबर भी है। चार सेक्शन होते हैं, अलग-अलग मार्किंग स्कीम है इसकी और कैलकुलेटर अलाउड नहीं है। सेक्शन ए है ये, on dividing a polynomial px by x square minus 4, quotient and remainder are found to be x and 3, the polynomial px is। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, फिर ये समझ में आएगा। जैसे हम ऐसे डिवाइड करते हैं 2 को, 5 को 2 से डिवाइड करते हैं तो 2 2 सा 4 होता है और बचा 1। तो 5 बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, 2 इंटू 2 प्लस 1, तभी 5 बनेगा। सेम काम यहां करेंगे हम, एक्स स्क्वायर माइनस 4, इससे डिवाइड किया गया पी एक्स को, तो क्वेश्चन आया एक्स और रिमाइंडर आया 3। तो हमने क्या बताया अभी, इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, एक्स स्क्वायर माइनस 4 को एक्स से मल्टीप्लाई करते हैं और प्लस कर देंगे 3 को, तो हो जाएगा x cube minus four x और प्लस 3। इसमें दिख रहा है आपको कहीं, ये आ गया, इसका उत्तर बी है। In figure 1, ABC is an isosceles triangle, right angled at C, therefore right angled है और साथ में आपके ये दोनों साइड इक्वल भी हैं। इसका उत्तर आ रहा है ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर। कैसे आया है? राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसमें लगाते हैं पाइथागोरस थ्योरम। कैसे? A C square plus A B square ये बराबर हो गया ए बी स्क्वायर के। अब यहां पर दिया हुआ है आपको A B, A, A, B C और ए सी बराबर है, है ना, बी सी और ए सी बराबर। हमने क्या किया, A C square plus B C square करिए, तो ए सी और बी सी तो बराबर है, तो इसका मतलब या तो आप इसको, इन दोनों को ए सी की जगह बी सी रख दीजिए, बी आएगा टू बी सी स्क्वायर बराबर ए बी स्क्वायर। यहां दिख रहा है आपको ना, या नहीं दिख रहा आपको? तो अब क्या करेंगे, इस बी सी की जगह हम ए सी रख देंगे, तो यहां पर इससे क्या मिलेगा, A C square plus A C square बराबर A B square. A C square A C square हो गया टू ए सी स्क्वायर, ये हो गया ए बी स्क्वायर। ये दिख रहा है आपको? हाँ दिख रहा है, ये है इसका सही उत्तर।
The point on the x axis which is equidistant from minus four zero and ten zero is, तो इसमें और करके सवाल आया है, और करके या ये कर सकते हैं या ये कर सकते हैं, तो दोनों को करेंगे हम। इसका उत्तर यहां पर पहले वाले का थ्री जीरो है और जीरो सेवन टू है। अगर आप करना चाहें तो इसको रोक के कर सकते हैं, या साथ चलना चाहते हैं तो साथ करते हैं। The point on x axis which is equidistant from minus four zero and ten zero. X axis पे जो पॉइंट होता है वो क्या होता है? एक्स एक्सिस पे ए जीरो, ये तो होगा, यानी वाई एक्सिस जीरो होती है, वाई वाई जीरो होता है क्योंकि एक्स एक्सिस है। अब इसमें यदि मैं इसको आगे बढ़ाऊं इक्विडिस्टेंट, तो इसका डिस्टेंस इससे और इसका डिस्टेंस इससे बराबर है। तो डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है? Y two minus y one का whole square plus x two minus x one का होल स्क्वायर। अच्छा, हर सवाल के अलग अलग तरीके हो सकते हैं, ऐसा जरूरी नहीं कि इसी तरीके से करें आप। तो आपका पहला ये मान लीजिए ये माइनस फोर जीरो यहां पर है, माइनस फोर जीरो कहां मिलेगा? ये एक्स माइनस फोर है, यहां पर होगा ये, और टेन जीरो, टेन जीरो कहीं यहाँ होगा। तो the point on the x axis which is equidistance, वैसे तो आपको ये सब करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि यहां से डायरेक्ट पता चल रहा है कहां आप हैं। माइनस फोर और टेन के बीच में कितना डिफरेंस है? यहां से यहां चार का है डिस्टेंस और यहां पर है दस का, तो क्लियर पता चल रहा है कि चौदह है और ये पॉइंट इससे और इससे बराबरी दूरी पर है, तो ये कितना होना चाहिए? ये होना चाहिए थ्री जीरो। क्यों? क्योंकि थ्री जीरो से टेन जीरो की दूरी है सात और माइनस फोर से तीन की दूरी है ये भी सात, तो इक्विडिस्टेंस हो गया। या ये एक तरीका हो गया। दूसरा तरीका मैं आपको बताना चाहता हूं, y two minus y one whole square और x two minus x one whole square लगाएंगे आप, यानी इसको आप वाई टू वाई वन और इसको एक्स टू एक्स वन मान लीजिए, ये वाई वन, ये इसको एक्स वन वाई वन मान लीजिए। एक बार आप इसको एक्स टू वाई टू मानिए, डिस्टेंस निकालिए। एक बार आप इसको एक्स टू वाई टू मानिए और डिस्टेंस निकालिए और दोनों को बराबर कर दीजिए, आपका ए आ जाएगा जो कि आपका तीन आएगा, यहाँ रख दीजिए। ये दो तरीके हो सकते हैं, ये तो क्लियर हो गया। अगला सवाल है the centre of circle whose end points of a diameter are this and this is। बिल्कुल सेम सवाल है, या तो आप लॉजिक लगा के कर लीजिए या आप बाकायदा फॉर्मूला लगा के करिए, ये आपके ऊपर है। तो एक सेंटर ऑफ द सर्कल है जिसके एंड पॉइंट्स डायमीटर के हमको क्या दिए हुए हैं, माइनस सिक्स थ्री और six four, minus six three six four. अगर मैं इसको कोऑर्डिनेट सिस्टम में रखना चाहूं तो मुझे क्या मिलेगा, कैसे मिलेगा, कोशिश करते हैं।
आपको मैं इसका दूसरा तरीका भी बताऊंगा। पहले आप क्या करेंगे, माइनस सिक्स थ्री, एक्स है माइनस सिक्स, यानी यहां कहीं होगा माइनस सिक्स और यहां थ्री है, तो ये माइनस सिक्स थ्री ये हो गया। ये है सिक्स फोर, एक्स है सिक्स तो यहां सिक्स और वाई है फोर, तो यहां पर कहीं इधर होगा सिक्स फोर। ये डायमीटर है, इसका आपको सेंटर निकालना है। तो क्या करेंगे, x one plus x two by two, mid point formula, यानी minus six plus six by two, x one plus x two by two और y one plus y two by two, यानी कि three plus four by two. ये कितना आया, माइनस सिक्स सिक्स जीरो होता, जीरो हो गया, थ्री प्लस फोर हो गया सेवन बाई टू। ये एक तरीका है, इसके अलग तरीके भी हो सकते हैं। तो ये तरीका जो है इस तरीके से कर लीजिए, या आपके पास और कोई तरीका हो उससे भी कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसमें find values of k for which the quadratic equation this has equal roots, ये है के। तो इसके लिए हमको इक्वल रूट्स निकालना है। हम जानते हैं कि b square minus four a c, अगर हमारे पास इक्वेशन हो a x square plus b x plus c बराबर zero, b square minus four a c zero होना चाहिए बराबर जीरो अगर आपको इक्वल रूट चाहिए। तो बी है यहाँ पर k, k square minus four, a है इसमें दो और सी है इसमें दो, टू इंटू टू बराबर जीरो, के स्क्वायर हो जाएगा four two Z eight two sixteen, sixteen, और के हो जाएगा under root sixteen plus minus, तो के हो जाएगा प्लस माइनस चार। दिख रहा है आपको यहाँ पर, हाँ ये ये हो जाएगा इसका उत्तर B. Which of the following is not AP, तो एपी नहीं पता करने के लिए आपको एपी पता होना चाहिए, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। तो यहां पर हम एक एक करके देखने के बजाय हम हमको यहां पर आइडिया लेके चलना है। देखिए कौन सा एपी नहीं है, मैं इसको लेके चलता हूं seven by three minus four by three. अगर मैं इसको ए बी सी कहूं तो बी माइनस ए बराबर होना चाहिए सी माइनस बी। कितना आ रहा है, सेवन माइनस फोर हो गया थ्री बाई थ्री, ये हो गया two by three, three by three two by three के बराबर नहीं होता, तो ये एपी नहीं है। बाकी अगर आप जितने भी देख रहे हैं वो आपको एपी मिलेंगे। मैं ये वाला लेता हूँ, three plus root two minus three root two, two plus root two three minus sorry two three plus root two minus three root two, और three plus two root two minus three root two, तो three plus two root two minus three minus root two, ये गया टू रूट टू में टू रूट टू गया तो रूट टू, तो इसका कॉमन कॉमन आपका डिफरेंस आ गया। तो ना ये है ना ये, ये और ये और ये तीनों के तीनों हैं, ये नहीं है।
The pair of linear equations 3x by 2 plus 5y by 3 equals 7 and 9x plus 10y बराबर 14 is consistent, inconsistent, consistent with one solution, consistent with many solutions. इसमें आपको क्या करना होगा, इसका उत्तर बता देता हूँ। ये इनकंसिस्टेंट है। इनकंसिस्टेंट का मतलब क्या होता है, हम क्या करते हैं कि इसमें ये ए है, ये बी है, सी है, ए बी सी, इसको हम इक्वेट करेंगे a x plus b y plus c बराबर जीरो से, या इसको सी यहाँ रख लें, कोई इसमें फर्क नहीं पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, a one by A two करेंगे, three by two, A one ये हो गया, ए टू ये हो गया, बाय नाइन। फिर हम निकालेंगे b one by b two, five by three बराबर five by three divided by ten, और तीसरा निकालेंगे सात बाय चौदह, ये कितना हो गया, ये हो गया three by three by two और बेसिकली ये हो गया three by two into nine, तो थ्री थ्री नाइन, तो ये हो जाएगा वन बाय सिक्स, ये हुआ five by three into ten, by two ten, one by six, ये हुआ सात बटे चौदह यानी कि एक बटे दो। तो जब A one by A two बराबर A B one by B two और not equal to C one by C two होता है, तो इसका मतलब ये तीन, ये जो दोनों इक्वेशन है ये इनकंसिस्टेंट है, ध्यान रहेगा, इनकंसिस्टेंट है। A one by A two है, B one by B two, ये दोनों बराबर आ गए और ये C one by C two के बराबर नहीं, तो ये इनकंसिस्टेंट हो गया। इस फिगर में पी क्यू ये टेंजेंट है, सर्कल आपको दिया है ये और सेंटर है ओ। यदि एंगल ए ओ बी 100 डिग्री है तो एंगल ए पी बी क्या है? ये 100 डिग्री है, आपको निकालना है ए पी बी, यानी कि ये एंगल निकालना है। तो दो तीन दो चीजें इसमें समझनी पड़ेगी आपको। पहली चीज तो ये है कि जब एक सर्कल पे टेंजेंट लगाते हैं तो और सेंटर से इसको ज्वाइन कर देते हैं तो ये पूरा एंगल हो गया 90 डिग्री, ये तो क्लियर हो गया, 90 डिग्री होता है। अब यहां पर ये ए ओ और ओ बी दोनों रेडियस है, इसका मतलब ये एंगल और ये एंगल इक्वल है। इसको मैं एक्स मान लेता हूं, इसको एक्स मान लेता हूं और इसको हम मान लेते हैं, अब ये एक्स है, ये एक्स है, ऐसी लाइन है ये। मैंने भी आपको बताया कि अगर ये एक्स है और ये कुल मिला के 90 है तो ये कितना हो जाएगा, हो जाएगा 90 माइनस एक्स। तो हमको 90 माइनस एक्स निकालना है, लेकिन हम जानते हैं कि एक ट्रायंगल ए ओ बी जो ट्रायंगल दिख रहा है उसके इंटरनल एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है, यानी 100 प्लस एक्स प्लस एक्स बराबर कितना होगा, 180 डिग्री। तो 2x हो गया, इसको यहाँ ले जाइए, 180 माइनस हंड्रेड हो जाएगा 80, एक्स हो जाएगा 80 बाई टू यानी 40। और मैंने कहा 90 माइनस एक्स करना है तो 90 माइनस 40 कर दीजिए, ये हो गया 50। तो आना कितना चाहिए, 50 दिख रहा है आपको, ये है 50 डिग्री इसका उत्तर होगा।
The radius of a sphere whose value is 12 pi is whose volume, volume क्या होता है, वॉल्यूम पता होना चाहिए आपको स्फीयर का। तो स्फीयर का पहले बता दूं, आंसर ये है, उसको निकाल सकते हैं आप, कोशिश करिए। स्फीयर का रेडियस होता है, वॉल्यूम होता है four by three pi R cube. अब ये दिया है आपको बारह पाई, पाई से पाई हटा दीजिए, आर क्यूब बराबर बारह इंटू तीन बाय चार, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ये हो जाएगा थ्री स्क्वायर आर क्यूब। दोनों जगह आप ऊपर वन बाय थ्री ले लीजिए, ऊपर वन बाय थ्री ले लीजिए, ले सकते हैं, ये कैंसिल हो गया, आर बराबर हो गया थ्री की पावर ए टू बाई थ्री हो जाएगा, थ्री की थ्री रेस टू की पावर थ्री, ये आ गया। The distance between the point this and this is, इसमें वही फॉर्मूला लगाना है आपको। डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है, y two minus y one plus x two minus x one का होल स्क्वायर। तो यहां पर ये एक्स वन वाई वन, ये एक्स टू वाई टू, तो y two minus y one करते हैं, n minus minus one, n minus minus n minus one minus n, तो एन प्लस एन कर देते हैं, plus minus m minus m, ये y two minus y one हो गया, ये x two minus x one हो गया, अंडर रूट चल रहा है ये, n plus n two n square हो गया, ये ये भी आपका टू एम स्क्वायर हो गया, minus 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 m minus m हो गया two m minus two m, इसका स्क्वायर हो गया आपका टू एम, यहाँ पर यहाँ पर टू था ना तो फोर होगा, और माइनस टू एम है ये तो माइनस माइनस हो गया टू टू और एम स्क्वायर, यानी कि ये भी फोर एम स्क्वायर हो गया, ठीक है जी। अब ये हो गया four n square plus m square, ये अंडर रूट है, ये भी अंडर रूट है, ये अंडर रूट फोर हो गया आपका two under root n square plus m square, उत्तर कितना आ गया two under root m square plus n square. इस क्वेश्चन में ये जो फिगर दिया हुआ है, एक पॉइंट P है, यहां से टेंजेंट PQ और PR बनाई गई है सर्कल पे, सर्कल का रेडियस है चार और ये एंगल आपको 90 डिग्री दिया हुआ है, इसको ज्वाइन कर लेते हैं। बहुत ध्यान से देखिएगा, मैं ट्रायंगल बता रहा हूं ओ क्यू पी और ओ आर पी, इन दोनों ट्रायंगल में ये चार है, ये चार है, यानी कि ओ क्यू बराबर ओ आर। एक पॉइंट से जो टेंजेंट बनाते हैं उनकी भी लेंथ सेम होती है, पी क्यू और पी आर बराबर है। ये टेंजेंट रेडियस से 90 डिग्री एंगल बनाता है, तो ये एंगल दोनों 90 डिग्री हो गए, यानी कि S A S, S A S से ये दोनों ट्रायंगल यानी ओ क्यू पी और ओ आर पी आपके सिमिलर हो गए। सिमिलर है मतलब ये एंगल ओ क्यू ओ पी और आर ओ पी बराबर होंगे। इसी तरीके से एंगल क्यू पी ओ और ओ पी आर एंगल बराबर होंगे, यानी कि ये दोनों एंगल बराबर होंगे। ये कुल मिला के एंगल है 90 डिग्री, तो ये कितना हो गया 45, ये हो गया 45।
तो मैं इस इस ट्रायंगल को बना रहा हूँ, ठीक, ये ट्रायंगल बना रहे हैं, ऐसा ऐसा और ऐसा। ये है 45 डिग्री, ये कौन सा हो गया P, ये आपका O हो गया, ये आपका Q हो गया। ये आपको दिया है चार, हमको PQ निकालना है तो हम टेन फोर्टी फाइव लगाएंगे इसमें। ये हो गया परपेंडिकुलर यानी कि OQ बाई बेस यानी कि PQ, tan forty five होता है वन, तो PQ बराबर हो गया OQ, OQ कितना है चार, तो PQ बराबर कितना हो गया चार, ये चार उसका उत्तर आ गया। The probability of an event that is sure to happen. मान लीजिए आपके पास एक कॉइन है, इसके यहाँ भी हेड है पीछे भी हेड है, आप कहें हेड आने की पॉसिबिलिटी क्या है, वन है, हमेशा वन हेड ही आएगा। आप ये कहें यहाँ पर हेड है, यहाँ पर हेड है, और आप पूछे कि टेल आने की पॉसिबिलिटी क्या है, टेल कभी आएगा ही नहीं, तो उसकी प्रोबेबिलिटी हो गई जीरो। तो जो चीज होनी ही होनी है उसकी प्रोबेबिलिटी होती है वन, एक आएगा इसका उत्तर। The simplest form of one plus tan square A by one plus cot square A, तो वन प्लस टेन स्क्वायर ए को लिखेंगे one plus sine square A by cos square A यही कर देते हैं। तो one plus sine square A by cos square A, नीचे है one plus cos square A by sine square A, ये बनेगा cos square plus sine square, नीचे बनेगा कॉस स्क्वायर, ये बनेगा sine square plus cos square by sine square. अब sine square A plus cos square A या sine square A plus cos square A बराबर होता है one, sine square theta plus cos square theta होता है वन। तो यहाँ पर ये वन हो गया, ये वन हो गया, तो ये ऊपर जाएगा sine square by cos square, ये हो जाएगा टेन स्क्वायर। तो आना क्या चाहिए, टेन स्क्वायर ए आना चाहिए, टेन स्क्वायर ए है इसका उत्तर। A O B C is a rectangle whose three vertices are this, this, this. The length of its diagonal is, rectangle है, diagonal निकालना है लेंथ। तो क्योंकि हमें ये पॉइंट्स दिख रहे हैं और हम बहुत क्लियरली बता सकते हैं कि हम इसको आराम से कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में दिखा सकते हैं, तो बना के देखते हैं इसको। एक पॉइंट है जीरो जीरो, ये है आपका O। एक पॉइंट है A zero minus three, X zero है, वाई माइनस थ्री है, तो one one two three one two three one two three one two three, एक पॉइंट है जीरो माइनस थ्री, तो ये हो गया जीरो माइनस थ्री। अब एक पॉइंट है आपका, ये क्या हो गया, ये ओ था और जीरो माइनस थ्री मैंने लिया ए, फिर बी है फोर जीरो, तो वही बी है फोर जीरो, एक्स है ये, इसको एक और बढ़ा दीजिए, ये है फोर जीरो, और एक पॉइंट आपका हो गया ए ओ बी हो गया। अब हमको सी चाहिए, तो ये ट्रायंगल ए ओ बी सी है, तो ए ओ और ये चार जीरो क्या लिया हमने बी, ए ओ बी सी, तो यहाँ पर होना चाहिए कहीं, ठीक, ये पॉइंट होना चाहिए। तो यहाँ पर है माइनस थ्री, यहाँ फोर, तो एक्स हो गया फोर, वाई हो गया माइनस थ्री, तो ये पॉइंट हो गया फोर माइनस थ्री। अब दोनों की ट्रायंगल की दोनों जो डायगोनल्स है वो तो बराबर होती है, तो हमको क्या निकला निकालना है, जीरो जीरो से लेकर फोर माइनस थ्री का डिस्टेंस निकाल लेंगे। तो फोर माइनस जीरो का whole square plus minus three minus zero का होल स्क्वायर अंडर रूट, तो हो जाएगा फोर स्क्वायर यानी कि सिक्सटीन प्लस ये हो जाएगा माइनस थ्री माइनस जीरो का माइनस थ्री, माइनस थ्री का होल स्क्वायर हो जाएगा नाइन अंडर रूट, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अंडर रूट पाँच आना चाहिए, फाइव, तो फाइव यूनिट्स आ जाएगा। In the formula x bar equals to A plus x sigma F I U I by sigma F I into H, तो यू आई क्या है इसमें, ए अज्यूम मीन है, एफ फ्रीक्वेंसी है, एच आपका है जो आप इंटरवल लेंथ लेंगे। तो यू आई क्या है इसमें, यू आई जो होता है वो होता है एक्स आई माइनस, ये आपकी एक्चुअल क्लास मार्क होगी जो एक्चुअल वैल्यू होती है, अज्यूम मीन आपने लिया और साथ में क्लास साइज से डिवाइड किया, तो X I minus A by H, ये यू आई होता है। All concentric circle are this are dash to each other, तो सेंटर सबका सेम है। ये मैंने एक सर्कल बनाया, ये एक मैंने सर्कल बनाया, ये मैंने एक सर्कल बनाया। चाहे आप कॉन्सेंट्रिक सर्कल लें या कॉन्सेंट्रिक आप स्क्वायर लें, चाहे रेक्टेंगल लें, जो भी इस तरीके की चीज होती है, ये सब सिमिलर होते हैं, एक जैसे होते हैं। शेप साइज चेंज हो सकता है, लेकिन साइज चेंज हो सकता है, शेप एक जैसा रहेगा, ठीक। तो इसको सिमिलर कर दीजिए, सिमिलर है। Find the sum of first hundred natural numbers, पहले सौ नेचुरल नंबर का सम, यानी आपको वन से लेकर वन प्लस टू इस तरीके से जाना है यहाँ पर हंड्रेड तक। अब यहाँ पर तो आप देख रहे हैं कि ये बन रही है एक एपी, एपी बन रही है, कॉमन डिफरेंस आपको दिख रहा है एक है, आपके पास लास्ट टर्म भी है, और आप जानते हैं वन से लेकर एन तक जो नेचुरल नंबर ही तो है, ये नेचुरल नंबर का जो सम होता है वो होता है n n plus one by two. ये डायरेक्ट आपको फॉर्मूला लगा देना है, इस एन की जगह आपको सौ रखना है, तो क्या मिलेगा सौ इंटू एक सौ एक बाई दो, ये हो गया पचास। उत्तर कितना आ रहा है फाइव जीरो फाइव जीरो। इस फिगर में जो एंगल है एलिवेशन, ये टावर है, ये वाला टावर है, एक पॉइंट सी है यहाँ पर, यहाँ से अगर आप ऊपर देखेंगे एंगल ऑफ एलिवेशन है तीस डिग्री और ये तीस मीटर दूरी पे है इस टावर के फुट से। ये टावर का फुट है, ये टावर का शिखर है।
यहाँ से 30 मीटर की दूरी है। Find the height of the tower. इस टावर की आपको हाइट निकालनी है। तो क्या करेंगे, क्योंकि ये हम जानते हैं कि जो टेन एंगल होता है टेन थीटा, वो परपेंडिकुलर बाय बेस होता है। अगर हम टेन थीटा टेन थर्टी इसको लें तो परपेंडिकुलर हो गया हाइट और बेस है थर्टी, तो डायरेक्ट निकल जाएगा टेन थर्टी बराबर परपेंडिकुलर यानी कि A B by B C. A B हमें नहीं पता, हम एच लिखते हैं, बी सी हमको पता है तीस। अच्छा, टेन थर्टी की वैल्यू भी पता है हमें वन बाय रूट थ्री, तो एच कितना हो जाएगा, हो जाएगा थर्टी बाय रूट थ्री, ऊपर नीचे रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना बना thirty root three root three root three हो गया थ्री, दस हो गया, टेन रूट थ्री आ गया। मतलब ए बी यानी टावर की हाइट हो गई ten root three. The LCM of two numbers is 182 and their HCF is 13. If one of the numbers is 26, find the other. इसका मतलब ये है, अच्छा इसका सीधा मतलब अगर हम आपने इसको थोड़ा सा ध्यान दिया हो तो एलसीएम और एचसीएफ, एलसीएम एचसीएफ इसका मल्टीप्लिकेशन होता है नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन। एक नंबर आपको 26 दिया हुआ है, एक को हम एक्स मान लेते हैं, तो ये 182 है, 182 और ये हो गया 13, तो एक्स हो गया 182 इंटू तेरह बाय छब्बीस, तेरह दूनी छब्बीस, ये हो गया आपका 91, टू नाइन eighteen, two hundred two, ninety one आ गया ये। Form a quadratic polynomial, the sum and product of whose zeros are minus three and two. अब इसमें क्या करते हैं, सीधा फॉर्मूला है हमारे पास, एक्स स्क्वायर माइनस यहाँ पर सम रखेंगे इंटू एक्स प्लस यहाँ पर प्रोडक्ट रखेंगे बराबर जीरो। तो एक्स स्क्वायर माइनस सम कि, सम कितना दिया है माइनस थ्री, प्रोडक्ट कितना दिया है टू, तो बन गया x square plus three x plus two बराबर जीरो। यही आपकी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आ गया। अच्छा, इसमें ये होता है क्योंकि अगर मान लीजिए ये होता two x square plus six x plus four, अगर ये ऐसा होता तो हम इससे टू बाहर ले सकते थे, तो ये बन जाता है x square plus three x plus two बराबर जीरो। तो ये टू जो है, अब इस ये टू हो सकता था, ये हो सकता था, मान लीजिए मैं थ्री कर देता हूँ इसको, थ्री थ्री nine six, तब भी आप थ्री बाहर ले सकते थे और यही बन जाता। कहने का मतलब यह है कि एक कांस्टेंट के अगर आप लगा दें तो ज़्यादा अच्छे से आप क्वेश्चन का आंसर दर्शा पाएंगे। और नीचे लिख दीजिएगा कि this k can be any constant, any real constant. तो इसका उत्तर ये हो जाएगा, के लगा देंगे तो बेहतर रहेगा। Can x square minus one be a remainder while dividing this by this? अब आप एक्स स्क्वायर प्लस थ्री से डिवाइड कर रहे हैं x four plus three x square plus five x minus six को, तो ये कहा गया है क्या ये रिमाइंडर हो सकता है, क्या रिमाइंडर हो सकता है? तो आप सीधा कहेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि जो डिग्री है रिमाइंडर की यानी टू, ये कम होनी चाहिए जो डिग्री है डिवाइजर की, राइट? ये तो बराबर है, तो ये आप कहते हैं, कह सकते हैं कि नहीं। इवैल्यूएट, अब टेन फोर्टी फाइव होता है वन, कॉस सिक्सटी होता है हाफ, साइन थर्टी होता है हाफ, ये आ गया दो, इसका उत्तर आएगा दो। ऐसे कर लेंगे। सेक्शन बी है ये, इसमें हर एक सवाल दो दो मार्क्स का है। अब इस फिगर में देखिए, इस फिगर फाइव में ये डी ई पैरेलल है ए सी के और डी एफ पैरेलल है ए ई के। पहले मैं आपको ये समझा दूं कि जब भी इस तरीके का एक ट्रायंगल होता है और मान लीजिए एक लाइन हमने बनाई दो साइड को काटती हुई और वो तीसरे के पैरेलल है, इसका सीधा मतलब होता है कि अगर हम इसको कहते हैं ए बी सी और ये डी ई है, तो ए बी या ए डी कर लीजिए, A D by D B बराबर ए ई बाय डी बी लिया तो ए सी कर देते हैं, और ये बराबर होगा ए बी बाय ए सी के, A B A B by A C के। तो ये इन दोनों का रेशियो लीजिए और इन दोनों का रेशियो लीजिए, वो बराबर होंगे, या इन दोनों का रेशियो लीजिए और इन दोनों का रेशियो लीजिए, वो बराबर होंगे। इस तरीके से ये इक्वल रेशियो में डिवाइड करता है। वही काम यहाँ हुआ है। अब एक एक करके देखिएगा, मैं एक एक ट्रायंगल बना रहा हूँ आपको। ट्रायंगल देखिएगा, ये आपका है बीई और ईसी, तो हम ट्रायंगल ले रहे हैं बी ए सी। तो आप देखें इन्होंने कहा है कि इसमें डी ई पैरेलल है ए सी के, तो ये डी ई पैरेलल है ए सी के, इसका मतलब बी ई by E C बराबर होगा B D by A D. ये हो गया पहला। अब ये ट्रायंगल हो चुका। अब हम ट्रायंगल देख रहे हैं बी ए ई। अब ट्रायंगल देख रहे हैं बी ए ई, इसमें देखिएगा B F by F E बराबर हो गया B D by A D, right. अब इन दोनों में देखिए ये कॉमन है, तो इसका मतलब अगर ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है, मतलब ये दोनों बराबर होंगे। यही काम किया गया है, बी बाई ई सी बराबर B F by F E, वही प्रूव करना था आपको। Five plus two root seven is an irrational number, ये आपको शो करना है। जहां पर आपको बोला गया है कि रूट सेवन, रूट सेवन आपका इरेशनल नंबर दे रखा है, दिया हुआ है कि रूट सेवन आपका इरेशनल नंबर है, आपको प्रूव करना है कि five plus two root seven irrational number है। तो इसमें क्या करते हैं, हम मान के चलते हैं कि ये जो five plus two root seven है ये रैशनल नंबर हो गया। रैशनल नंबर मतलब क्या होता है, ये कोई पी बाई क्यू फॉर्म या ए बाई बी फॉर्म में होगा, जिसमें ए और बी दोनों इंटीजर्स होंगे, बी जीरो के बराबर नहीं होगा, ए और बी आपके इंटीजर्स होंगे। ध्यान रखिए कि ए और बी इंटीजर्स हैं, तो ए और बी के साथ कोई भी कॉम्बिनेशन वगैरह करेंगे, प्लस माइनस करेंगे तो आपका इंटीजर ही आएगा। अब इस पाँच को यहाँ ले जाते हैं तो बनेगा, और दो को फिर नीचे ले आएंगे, तो पहले पाँच को यहाँ ले आएंगे तो क्या बनेगा, A by B minus five, यानी A minus five B by B, और इस टू को हम नीचे ले, ले आएंगे फिर यहाँ पर, तो रूट सेवन बनेगा A minus five B by two B. अब ए और बी आपके इंटीजर्स है तो ए माइनस फाइव बी भी इंटीजर ही होगा कोई, two into B B integer है तो टू इंटू बी भी इंटीजर होगा। अब इंटीजर बाय इंटीजर, इसका मतलब ये क्या हो गया कि रूट सेवन आपका क्या हो गया, रैशनल। रैशनल यही होता है ना, integer by integer P by Q form में, ये भी आप इसी पी बाई क्यू फॉर्म में रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं। लेकिन समस्या ये है कि रूट सेवन आपको दिया हुआ है कि रैशनल है, तो ये जो हमने इनिशियल माना था, अजम्पशन माना था कि five plus two root seven, और हमने यहाँ पर ला के दिखा दिया कि रूट सेवन भी पी बाई क्यू है, जो कि है नहीं, तो हमारा अजम्पशन ही गलत था। इसका मतलब five plus two root seven भी इरेशनल ही था, हमने गलत मान लिया था। चेक वेदर ट्वेल्व की power n, twelve raise to power n can end with a digit zero for any natural number n. अब आप यहाँ पर देखिए, आप किसी भी नंबर को बारह, बारह को कितनी बार भी मल्टीप्लाई करिए, कितनी बार भी करिए, देखिए टू टू द फोर दिख रहा है, two two the four two the eight दिख रहा है, यानी लास्ट में क्या आने वाला है आपको समझ में आ रहा है।
जीरो नहीं आएगा कभी भी, लेकिन इसको प्रूव करना है। तो प्रूव करने का सीधा तरीका है कि 12 की पावर n को हम पहले इसके प्राइम फैक्टर में बना देते हैं। Two into two into three. Prime factors होते हैं जो प्राइम नंबर होने चाहिए और फैक्टर भी होने चाहिए। प्राइम नंबर्स वो होते हैं जो प्राइम फैक्टर और प्राइम नंबर वो होते हैं, प्राइम नंबर वो होते हैं जो अपने से डिवाइड होते हैं या किसी और से डिवाइड नहीं होते, केवल अपने से ही डिवाइड होते हैं या वन से होते हैं और कोई उन्हें डिवाइड नहीं कर सकता। तो टू टू फोर, फोर थ्री से ट्वेल्व है ना, ये हो गया एन। अब अगर आपको जीरो चाहिए लास्ट में तो उसके प्राइम फैक्टर में दो और पाँच आना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि अगर हमने बारह को लिखा टू टू थ्री की पावर एन, जो कि बारह हो रहा है, अगर कोई भी नंबर के आखिरी में जीरो आना है तो प्राइम फैक्टर में आपका दो और पाँच दोनों आने चाहिए, तभी तो फाइव इंटू टू टेन होगा। लेकिन आप यहाँ पर देखिए दो तो दिख रहा है, पाँच नहीं दिख रहा। तो क्योंकि इसमें पाँच प्राइम फैक्टर नहीं है तो बारह की घात एन यानी ट्वेल्व की पावर एन, ये एन नहीं होता है किसी भी किसी भी तरीके से, जीरो से एंड नहीं होगा। A B C are interior angles of triangle A B C, then show that cos B plus C by two sin A is equal to sin A by two. तो ये सीधा इसकी एक्चुअली फॉर्मूला ही है। इसमें करना क्या है कि एक ट्रायंगल लीजिए, ये आप कहिए ए, ये कहिए बी, ये कहिए सी। अब आप जानते हैं जो इंटीरियर एंगल होता है ट्रायंगल का, उसमें हम A plus B plus C को कहते हैं वन एटी डिग्री। अब आप क्या करिए, बी प्लस सी को यहाँ रखिए, इसको यहाँ ले आइए, तो बी प्लस सी हो जाएगा वन एट्टी माइनस ए। दोनों साइड अब आप कॉस ले लीजिए, पहले एक काम करते हैं, डिवाइड करते हैं टू से, तो हो जाएगा B plus C by two, ये हो जाएगा ninety minus A by two. अब कॉस ले लीजिए दोनों साइड। क्यों लिया कॉस? क्योंकि यहाँ कॉस दिख रहा है और यहाँ B plus C by two भी दिख रहा है, तो टू डिवाइड बाई टू कर दीजिए, इसको भी कॉस कर दीजिए। तो cos B plus C by two हो जाएगा, कॉस नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, sine theta, sine A by two. और ये प्रूव करना था, ये आ गया। In figure six a quadrilateral ABCD is drawn to circumscribe a circle. Prove that AB plus CD बराबर BC plus AD. AB plus CD मतलब ये दोनों साइड, इनको इनको ऐड करेंगे तो ये इनके इनके बराबर होना चाहिए, AD plus BC। अच्छा, इसमें एक चीज़ थोड़ा सा समझने की है, हम यहाँ पर लगाएंगे टेंजेंट वाली प्रॉपर्टी। किसी भी पॉइंट से अगर हम टेंजेंट ड्रॉ करते हैं ट्रायंगल को तो वो दोनों का लेंथ बराबर होता है। तो ये लेंथ ये लेंथ के बराबर है, ये लेंथ ये लेंथ के बराबर है, ये लेंथ ये लेंथ के बराबर है और ये लेंथ ये लेंथ के बराबर है। फिर हम इसको जोड़ेंगे और किसी तरीके से कोशिश करेंगे हमारे पास ये आ जाए। तो इसको थोड़ा समझने की कोशिश करें। यहाँ पर हमने क्या किया कि इस पॉइंट को हमने पॉइंट को मार्क कर दिया। कहने का मतलब इस पॉइंट को एस कहा, इसको पी कहा, इसको आर कहा, इसको क्यू कहा। आप कोई भी अक्षर, कोई भी अक्षर, कोई भी अल्फाबेट ले सकते हैं, ये आपके ऊपर है।
तो अब हम क्या करेंगे, देखिए ए पी और ए एस बराबर है, जैसे मैंने आपको बताया था एक पॉइंट से अगर हम टेंजेंट बनाते हैं तो बराबर होता है। ए पी और ए एस बराबर है, डी आर और डी एस बराबर है, सी क्यू और सी आर बराबर है, और बी क्यू और बी पी बराबर है, जो यहाँ लिख भी दिया गया है। अब हम ऐड करेंगे, देखिए A B plus C D को लिखना है। A B plus C D क्या होगा, ए बी, ये पूरा ए बी है, ए बी को हम A P plus P B लिख सकते हैं, ए पी प्लस पी बी। फिर हम इस ए बी, ए बी हो गया ना ये वाला। अब हम आ रहे हैं सी डी पे, सी डी आई है, सी डी, सी डी क्या है, सी डी को हम लिख सकते हैं डी आर और आर सी, डी आर और आर सी, डी आर और आर सी, ये डी आर और आर सी, आर, आर सी कहें, आर, आर डी कहें। अब आप देखिए ए, ए पी और ए एस बराबर है तो ए पी की जगह ए एस रख दीजिए, बी पी बी क्यू बराबर है तो बी पी की जगह बी क्यू रख दीजिए, सी आर और सी क्यू बराबर है, सी आर की जगह सी क्यू रख दीजिए, आर डी और डी एस बराबर है तो आर डी की जगह डी एस रख दीजिए। ठीक, अब आप देखिए ये आया A S B Q C Q D S, तो ए एस के साथ जरा ये डी एस ले आइए और बी क्यू के साथ सी क्यू। अब ए एस और डी एस देखिएगा, ए एस और डी एस ये क्या है, ए डी है, तो ए एस और डी एस की जगह ए डी रख दीजिए। बी क्यू और सी क्यू देखिए क्या आता है, बी क्यू सी क्यू क्या है, ये बी सी है, तो ये बी सी के बराबर है, ये बी सी के बराबर है, तो ए डी प्लस बी सी। और यही प्रूव करना था कि A B plus C D equals A D plus B C. इसमें कुछ नहीं करना है आपको, केवल जो लॉजिक आपने सीखा हुआ है कि एक सर्कल है, किसी पॉइंट से अगर टेंजेंट इसमें ड्रॉ की जाए तो इन दोनों टेंजेंट की लेंथ बराबर होती है। यही कॉन्सेप्ट है इस सवाल का। बिल्कुल सेम ही कॉन्सेप्ट से हम ये वाला सवाल करने की कोशिश करेंगे। Find the perimeter of triangle ABC if AP equals twelve. AP यहां से लेकर यहां तक, ये मतलब ये पूरी टेंजेंट की लेंथ आपको एपी बारह दी है। ए बी सी इस ट्रायंगल का पेरीमीटर पता करना है। पेरीमीटर मतलब होता है कि जो साइड है उसका लेंथ। तो A B plus B C plus A C पता करना है आपको, इन तीनों का को जोड़ना है, A B plus B C plus C A, इन तीनों को जोड़ना है और पता करना है। अब इसमें खास बात देखिए, खास बात यह है कि ए से टेंजेंट जो जा रही है ए पी और ए क्यू उसका लेंथ बराबर है, लेकिन बी से भी तो टेंजेंट है, बी डी और बी पी, तो बी डी और बी पी बराबर है। डी ये सी से टेंजेंट जा रही है, सी डी और सी क्यू, तो ये दोनों लेंथ बराबर है। यही हम इसमें अप्लाई करेंगे। कैसे, देखिए सबसे पहले क्या होगा कि ये जो पेरीमीटर होगा इसका, इसका और इसका लेंथ का जोड़ होगा, तो A B plus B C plus A C, ठीक, ये तीनों को जोड़ दिया। अब आप देखिएगा कि ये जो ए सी है या ए पी है, ये ए सी है और ए बी है, इसके अलावा बी सी भी है, लेकिन बी सी जो है इस तरीके से है, इसके बीच में डी है, तो बी सी को हम क्या लिखेंगे, B D plus D C. B C को हमने लिखा B D plus D C, right. अब ये जो बी सी है, ये जो बी डी लिखा हमने, बी डी मैंने आपको बताया था ये बी पी के बराबर है, बी पी रख दीजिए यहाँ पर इसकी जगह। सी डी मैंने बताया था आपको कि सी क्यू के बराबर है, तो सी क्यू रख दीजिए यहाँ पर, बाकी चल रहा है। अब आप देखें A B plus B P, A B plus B P, अरे ये तो ए पी आ गया, A B plus B P ये तो पूरा ए पी हो गया, यहाँ लिख दीजिए। अब यहाँ ये ए सी प्लस सी क्यू, ये ए सी है, ये सी क्यू है, ये तो आपका ए क्यू ही आ गया यहाँ से यहाँ तक, तो ए क्यू लिख दीजिए। ए पी और ए क्यू मैंने आपको बताया था कि ए पी और के ए क्यू यानी कि एक ऐसे ट्राइंजन टेंजेंट बनाइए, ये दोनों बराबर होते हैं। तो आप ए पी और ए क्यू की जगह टू ए पी रख दीजिए क्योंकि ए पी ही दे रखा है, और टू ए पी क्या होता है, two into A P, two into बारह, बारह दे रखा है, चौबीस हो गया आपका। पैरामीटर यहाँ से शुरू किया था, चौबीस आ गया। Find the mode of the following distribution, इसका मोड निकालना है आपको। तो मोड के लिए क्या करते हैं, मोड मतलब होता है जब डिस्ट्रीब्यूशन आता है तो इसमें सबसे हाईएस्ट नंबर देखते हैं आप। तो कौन सा हाईएस्ट नंबर है, बारह। अब बारह जो है वो सबसे हाईएस्ट नंबर हो गया, और इसी का इंटरवल लेके चलेंगे और इसके आगे पीछे देखेंगे। इस ये इसके पीछे है सात, इसको भी यूज यूटिलाइज करेंगे, इसके आगे है पाँच, इसको भी यूटिलाइज करेंगे। इसका सबका जो इंटरवल का डिफरेंस है थर्टी माइनस फोर्टी या फोर्टी माइनस थर्टी टेन है, और इस ये इनिशियल है, ये मतलब लोअर लेवल है, हायर लेवल है, सीधा फॉर्मूला है हमारे पास। तो मॉडल क्लास तीस और चालीस, क्योंकि मॉडल क्लास इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये बारह हाईएस्ट है। इसमें जो एल है वो ये लोअर लिमिट लेते हैं हम, एल ये लोअर लिमिट हो गई। एफ वन आपका ये हो गया जो हम बारह कह रहे हैं। एफ जीरो जो हो गया हो गया इसके पीछे वाला, इसके पहले वाला एफ जीरो सात। एफ टू हम कहते हैं जो इसके अगले वाला पाँच, तो F one F zero F two भी हो गया। एच क्या है, क्लास इंटरवल फोर्टी माइनस थर्टी यानी कि टेन। अब हमारे पास फॉर्मूला है एल प्लस ब्रैकेट में F one minus F zero divided by two F one minus F zero minus F two into H. ये बारह है, ये सात है, ये चौबीस है, ये सात है, ये पाँच है, ये दस है। इसको कंप्यूट करेंगे थर्टी फोर पॉइंट वन सेवन आएगा आपका। Two cubes each of volume 125 centimetre cube are joined end to end. Find the surface area of the resulting cuboid. पहले तो क्या करेंगे हम, मैं एक क्यूब बनाता हूं। अच्छा, क्यूब का हर साइड बराबर होता है और छह फेसेस होते हैं इसमें, तो ये क्यूब हो गया आपका।
यहाँ पर दो क्यूब्स हैं, हर एक का वॉल्यूम 125 है, तो एक क्यूब का वॉल्यूम निकाल लेते हैं पहले। एक वॉल्यूम आपको दिया है 150 25, तो अब वॉल्यूम क्या होता है क्यूब का, ए क्यूब 125 हो गया है, तो ए आ गया आपका पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच, पाँच आ गया, यानी इसका साइड जो है वो पाँच है। अब क्या किया गया, एक क्यूब और यहाँ पर आ, ये एक क्यूब और जोड़ दिया गया इसमें। ये जो क्यूब है दोनों बराबर है, एक जैसे हैं। इसका आपको सरफेस एरिया निकालना है, सरफेस एरिया। तो जब इनको हमने जोड़ा तो लेंथ कितनी हो गई इसकी, यहां से यहां तक, ये पाँच है, ये भी पाँच है, लेंथ हो गई इसकी पाँच दस। अच्छा, विड्थ कितनी हुई इस कंबाइंड की, पाँच, मतलब आप विड्थ कह दें या ब्रेड्थ कह दें, ये पाँच। हाइट कितनी है वो तो पाँच ही रही, पाँच रही। तो हम फॉर्मूला लगाएंगे two L B plus L H plus B H, और हमारे पास सारी वैल्यू है, निकाल लेंगे इसको। मैं समझा दूं फिर से, वॉल्यूम है क्यूब का 125, एक का, ये दूसरा है, दोनों का वॉल्यूम 125 125 है, तो ए क्यूब बराबर 125 है, इसका मतलब आप ए निकाल लेंगे पाँच। लेंथ अब हो गई है ये पाँच और पाँच दस, ब्रेड्थ इतनी ही रही, अगर ये कंबाइंड, इसको आप एक कंबाइंड माने, ऐसे माने, अब ये छोड़ दें कि जो कंबाइंड किया है, तो इसकी लेंथ हो गई दस, विड्थ रही पाँच और हाइट रही पाँच। तो एल बी, बी एच और एच एल का फॉर्मूला लगाएंगे क्योंकि सरफेस एरिया निकालना है। Two into fifty plus twenty five plus fifty, ये आपका दो सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। ध्यान रखिएगा कि सरफेस एरिया, एरिया हमेशा स्क्वायर सेंटीमीटर में आता है। सेक्शन सी है ये, और तीन मार्क्स के सवाल है सत्ताईस से चौंतीस तक। A fraction becomes one by three when one is subtracted from the numerator and it becomes one by four when eight is added to its denominator. Find the fraction. तो फ्रैक्शन का मतलब ये है कि ये फ्रैक्शन हमारा x by I by y form में है। पहली चीज दी गई है कि अगर ये बन जाता है वन बाई थ्री, यदि एक वन सब्ट्रैक्ट किया जाए न्यूमरेटर से, यानी कि मैं x माइनस वन कर दूं तो ये बन जाता है वन बाई थ्री। और दूसरी कंडीशन ये दी हुई है आपको, and it becomes one by four when eight is added to its denominator. तो x है, y डिनोमिनेटर है, इसमें अगर आठ जोड़ दिया जाए तो ये बन जाता है एक बटे चार। तो दो इक्वेशन बनेगी, हम इसको सॉल्व कर लेंगे। जैसे ये हो जाएगा थ्री, क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहा हूं मैं, ये एक इक्वेशन ये बनाएगा, एक इक्वेशन ये बनाएगा, three into three x minus three बराबर वाई, एक इक्वेशन ये हो गई। और हम देखेंगे एक्स वाई को क्या करना है, पहले इसको कर लेते हैं। ये जाएगा फोर एक्स।
equals y plus eight. तो इसको हम लिख सकते हैं, y को हम लिख देंगे थ्री एक्स माइनस थ्री, ये यहाँ पर y equals three x minus three डाल दीजिए, फोर एक्स बराबर three x minus three plus eight. तो ये बन गया आपका, यहाँ पर आया x बराबर एट माइनस थ्री हो गया फाइव, x आपको आ रहा है फाइव। अब यहाँ पर आप डालेंगे x हो गया फाइव, तो यहाँ रख दीजिए, y आ जाएगा three into five minus three, यानी पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह में तीन गया तो बारह, तो x पाँच आ गया, y बारह आ गया। तो फ्रैक्शन क्या हो गया, x बाय वाई माना था ना हमने, तो फाइव बाय ट्वेल्व हो गया ये, ये आपका फ्रैक्शन हो गया। इसमें और में दिया हुआ है, आप ये भी कर सकते थे वो भी कर सकते थे। The present age of a father is three years more than the three times the age of his son. Three years hence the father's age will be ten years more than twice the age of the son. Determine their present ages. अब हेंस का इसमें सवाल ये आता है, ये हेंस क्या होता है अंग्रेजी में आ, समझ, अगर हम इसको हिंदी में तर्जुमा करें इसका, तो इसका मतलब होता है इस बाद में। तो सबसे बढ़िया रहता है कि आप एक टेबल बना लें। टेबल में आप फादर और सन लिखिए और प्रेजेंट एज लिखिए और उसके बाद तीन साल बाद की एज लिखिए। कैसे? क्लियर कहा गया है कि the present age of a father is three years more than three times the age of his son. तो एज ऑफ his सन को अगर हम एक्स मान लें तो फादर की एज क्या होगी, three years more than three times the age of son. तो थ्री एक्स कर लीजिए इसको, तो थ्री एक्स प्लस थ्री हो गया ये। अब थ्री इयर्स हैं, तीन साल के बाद, तो तीन साल के बाद पहले पहली चीज तो यह है इसमें भी तीन जुड़ जाएगा और इसमें भी तीन जुड़ जाएगा, ये हो जाएगा, हो जाएगा ना, दोनों में तीन जुड़ेगा। तो तीन तीन साल बाद क्या हो जाएगा, एक्स प्लस थ्री हो जाएगी और ये three x plus three plus three यानी कि थ्री एक्स प्लस सिक्स हो जाएगा इनकी एज। अब तीन साल बाद क्या होता है, father's age will be ten years more than twice the age of the son. अब ये जो कंडीशन लगाएंगे इसमें, यहां पर देखिए तीन साल तीन साल के बाद क्या होगा कि three years hence the father's age will be ten years more than father age will be, यानी कि फादर की एज कितनी हो जाएगी, टेन ईयर मोर। तो टेन ईयर जैसे मैंने यहां तीन जोड़ा था, यहां दस दस जोड़ दीजिए, ten year more than twice the age of the son, twice the age of the son. तो अब twice the age of the son कितना हुआ, two x plus three, two x plus three हो गया। ये इनकी एज होगी, यानी कि ये दोनों चीजें बराबर होंगी। तो थ्री एक्स प्लस सिक्स बराबर हो जाएगा टेन प्लस ये टू एक्स प्लस थ्री, ठीक है। तो इससे क्या कंडीशन बन रही है हमारी, ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस सिक्स बराबर ten plus two x plus six. तो इसको इधर ले आइए, ये तो कैंसिल कर दीजिए, थ्री एक्स माइनस एक्स हुआ एक्स, ये हो गया आपका सिक्स, ये हो गया, यहाँ पर दस ही बचा तो x बराबर दस हो गया। आपको बताना डिटरमाइन their present edges, तो आज की एज क्या है इनकी, तो ये प्रेजेंट एज तो ये थी, तो x मतलब बच्चे की एज तो डायरेक्ट आ गई x equals ten, father की एज कितनी होगी three x plus three, three into ten plus three यानी कि थर्टी थ्री, ये हो जाएगा। Using Euclid division lemma to show, आपको यूज करना है ये, that the square of any positive integer is either of the form 3q or 3q plus 1 for some integer q। अब आप देखें कि कोई भी एक आप एक पॉजिटिव इंटीजर लीजिए और b आप ले रहे हैं तीन, अगर a, if a is divided by b by EDL क्या हो जाएगा, क्लियर यहां दिया हुआ है कि यूजिंग यूक्लिड EDL बोलते हैं इसको शॉर्ट फॉर्म में, EDL, using EDL हम क्या करेंगे, show that the square of any positive integer is either of the form this और this for some integer q। तो हमने क्या कहा कि अगर कोई एक हमने लिया, एक कोई पॉजिटिव इंटीजर लिया और हमने कहा b आपका थ्री है, अगर if a is divided by b, अगर a को हमने b से a is divided by b, तो अगर हम कहते हैं कि m कोई भी पॉजिटिव इंटीजर है तो a बराबर होगा थ्री एम प्लस आर, यही EDL कहता है। EDL का मतलब यही है, है ना। R इसमें क्या होगा, r होगा आपका जीरो और तीन के बीच में, r होगा जीरो और तीन के बीच में और जीरो के बराबर भी हो सकता है। तो ये कंडीशन समझ में आ रही है ना आपको, क्या कर रहे हैं हम। हम जब a को हमारे पास जो ये वैल्यू आ रही है, b हमने कहा थ्री, ये b हो गया, तो a plus b m r, a equals b m plus r। मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से समझाता हूं फिर से कि अगर आप जैसे टू फाइव को टू से डिवाइड कर रहे हैं तो क्या बनता है, टू टू ज़ा फोर बचा वन, तो फाइव बनाने के लिए हम क्या लिखते हैं, two into two plus one, ऐसे लिखते हैं ना। तो ये थ्री, क्योंकि यहां पर हम कह रहे हैं कि इसको थ्री से डिवाइड किया जा रहा है, थ्री इंटू थ्री ये दोनों हमने मल्टीप्लाई किए, ओके, और एम हम कह रहे हैं कोई पॉजिटिव इंटीजर होगा, हमें पता नहीं क्या पॉजिटिव इंटीजर है, तो हमने इसको एम कह दिया और कुछ ना कुछ रिमाइंडर आएगा वो यहां पर आर हो गया, और ये जो है हमारी एक्चुअल संख्या ए है, ये क्लियर हो गया। अब आप देखिए अगर हम आर को जीरो रखें, यहां पर आर को जीरो रखें तो थ्री एम आएगा, दोनों को स्क्वायर कर दीजिए, ए स्क्वायर और थ्री एम का होल स्क्वायर, ये हुआ ए स्क्वायर, थ्री एम का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, nine, nine m square. इसको ऐसे मत लिखिए, आप three into three m square कर दीजिए, three into three m square. इस थ्री एम स्क्वायर को आप कोई कांस्टेंट ले लीजिए क्यू, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर थ्री क्यू। अब आइए a equals to three m plus one का, a equals to three m plus one. अगर हम आर को वन मानते हैं तो आर को वन मान लिया हमने, तो आर वन माना तो थ्री एम प्लस वन का स्क्वायर कर दीजिए, ए स्क्वायर को भी कर दीजिए, तो ए स्क्वायर हो जाएगा थ्री एम प्लस वन का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा थ्री एम यानी कि nine m square plus one plus two into three m, six m हो गया। यहां पर क्या करेंगे हम, इसको इस तरीके से लिखेंगे, यहां पर हम लिखेंगे, लिखेंगे थ्री कॉमन, तो हमने यहाँ जैसे थ्री कॉमन लिया, अब अंदर बना three m square plus two m. अब इसको आप मान लीजिए क्यू, इसको क्यू मान लीजिए, तो थ्री क्यू प्लस वन, ये three q plus one form में आ गया, ये थ्री क्यू था, ये three q plus one form में आ गया। अब आर इक्वल टू रखिए आप इसमें, इस जगह पे टू रखिए, रिमाइंडर टू है। अब फिर से स्क्वायर कर दीजिए, तो यहाँ पर जब बनेगा इसको थोड़ा सा खोलना पड़ेगा आपको, जब खोलेंगे तो nine m square plus twelve m और फोर को लिखेंगे थ्री प्लस वन। यहाँ पर आप इसको थ्री कॉमन ले लीजिए, three m square plus four m plus one और वन आपका रिमाइंडर आ रहा है, तो इसको कैसे लिख सकते हैं, थ्री क्यू प्लस वन, इसको क्यू मान लीजिए। तो जो स्क्वायर है किसी भी पॉजिटिव इंटीजर का, वो किस फॉर्म में हो रहा है, या तो वो थ्री क्यू फॉर्म में है या वो three q plus one form में। इस फॉर्म में थ्री क्यू प्लस वन है या थ्री क्यू फॉर्म में, ठीक, इसे प्रूव हो गया। Find the ratio in which y axis divides the line segment joining the point this and this. Also find the point of intersection. अब हम मान के चलते हैं ये k is to one में डिवाइड करती है, इसका मतलब हमारे पास एक पॉइंट यहां पर है सिक्स माइनस फोर और एक पॉइंट यहां पर है हमारा माइनस टू माइनस सेवन। अब कोई एक पॉइंट है, find the ratio in which y axis divides the line segment, y axis divide करेगी। अच्छा, वाई एक्सिस जहां बोले आप, वाई एक्सिस का मतलब होता है, वाई एक्सिस का सीधा मतलब होता है कि x बराबर जीरो, x कोऑर्डिनेट जीरो होगा, ओके, x कोऑर्डिनेट जीरो होगा। तो पहले हम ये पॉइंट मान लेते हैं, हमें नहीं पता ये क्या है, कौन सा पॉइंट है, हम इसको मान लेते हैं ये हमारा एक्स तो जीरो है और हमें पता नहीं दूसरा पॉइंट क्या है, हम वाई मान लेते हैं क्योंकि एक्स तो जीरो हो गया। वैसे हम मानते हैं एक्स कॉमा वाई, लेकिन एक्स जीरो है क्योंकि वाई एक्सिस की बात हो रही है, वाई एक्सिस काट रहा है इसको। हम मान लेते हैं ये के इस टू वन में है, के इस टू वन में। अब आपको पता है क्या करते हैं इसमें, हम एक्स अगर कोऑर्डिनेट निकालने चले तो इसका हो जाएगा ये वाला कोऑर्डिनेट, अभी अभी मैं एक्स लिख रहा हूँ, बाद में जीरो कर दूंगा। अभी इसको एक्स मान के चलते हैं तो एक्स क्या हो जाएगा, इसमें होता है m x two plus n x one by m plus n. M इसमें के लिया है हमने, वन अपना ये एम है ये एन है, तो ये क्या आ जाएगा एम इंटू एक्स टू यानी एम, अच्छा इसमें ये लीजिए एक्स वन वाई वन ले लीजिए और ये एक्स टू वाई टू ले लीजिए। अब ये फॉर्मूला रख दीजिए m x two, m into minus two यानी एम इंटू एम आपका के है तो k into minus two plus n क्या है वन, एक्स वन सिक्स, ठीक है, by m plus n k plus one, ये हो गया। अब मैं y को अभी निकालूंगा, y को भी कर देते हैं, चलिए y भी कर देते हैं साथ में। क्या हो जाएगा, y का फॉर्मूला होता है m y two plus n y one by m plus n, तो नीचे तो k प्लस वन आ जाएगा, यहाँ m की जगह k रखेंगे और प्लस यहाँ पर वन रखेंगे। अच्छा अब देखते हैं y to क्या है, y to है माइनस सेवन, तो ये हो गया माइनस सेवन और यहाँ पर आएगा आपका माइनस फोर, तो ये बना आपका minus seven k plus one, minus seven k plus नहीं minus one into minus four minus minus seven k minus four by k plus one. ये y coordinate है, लेकिन हमको यहाँ पर x coordinate मिल चुका है, मैंने आपको बताया था x coordinate बराबर जीरो है, तो होगा minus two k plus six by k plus one, ये बराबर जीरो है। इससे क्या मिलेगा, ये तो खैर जीरो हो ही जाएगा, माइनस टू के प्लस सिक्स बराबर जीरो, माइनस टू के बराबर सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स और माइनस माइनस कैंसिल, ये सिक्स यहाँ जाएगा तो, और आपका बन गया के बराबर थ्री बन गया, के थ्री हो गया, तो के थ्री हो गया, ये बस थ्री इज टू वन है, इसका उत्तर थ्री इज टू वन है। लेकिन हमको निकालना है कि के इज टू वन तो हमने बता ही दिया, थ्री इज टू वन हो गया। अब आपको पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन में निकालना है तो जीरो तो ये है ही, वाई निकालना है आपको, तो यहाँ पर रख दीजिए माइनस सेवन इंटू के, के इतना है three minus four by k plus one, three plus one four हो गया, तो हो जाएगा minus seven three twenty one minus four by four, यानी कि minus twenty five by four. तो पॉइंट क्या आया, एक्स है जीरो और वाई है minus twenty five by four, ये आ गया आपका। Show that the point seven ten minus two five three minus four are the vertices of isosceles right triangle. अगर कोई ट्रायंगल आइसोसेलेस है तो पहली चीज तो ये अगर 90 डिग्री है तो ये और ये दोनों ही बराबर हो सकते हैं, ये इसके बराबर नहीं हुआ क्योंकि राइट एंगल है, राइट एंगल में हमेशा हाइपोटेन्यूज बाकी दोनों साइडों से बड़ा होता है। तो ये हमारा साइड और ये हमारा साइड, ये दोनों हमारे बराबर वाले साइड हो गए, ये हमारा हाइपोटेन्यूज हो गया 90 डिग्री है। तो हम क्या करेंगे, हम इसमें कई तरीके से चीजें इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हमने कहा कि भाई ए पॉइंट को हम लेते हैं सात दस और ए बी, ए बी कोई भी पॉइंट ले सकते हैं, लेकिन आप निकाल लेंगे यहां पर क्योंकि हम डिस्टेंस निकालेंगे पहले, राइट। हम डिस्टेंस किस तरीके से निकालेंगे, हम इसको ए बोलेंगे, इसको सी बोलेंगे, इसको बी नहीं बोलेंगे। ए ये हो गया और सी क्या पॉइंट हो गया आपका थ्री माइनस फोर और ये पॉइंट हो गया आपका माइनस टू फाइव। अब डिस्टेंस निकालेंगे, डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला बता देता हूं, x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. अब पहली बार आप x one y one x two y two इसको लेंगे, फिर x one y one x two y two इसको ले लीजिए, फिर x one y one x two y two इसको ले लीजिए। तो डिस्टेंस फॉर्मूला सब कर लेंगे ना आप, क्लियर हो गया। ये आ, मैं आशा करता हूं कि आप इसको कर लेंगे, डिस्टेंस आप निकाल लेंगे। तो ये डिस्टेंस आएगा अंडर रूट एक सौ छः, ये भी आएगा अंडर रूट एक सौ छः, और ये आएगा आपका अंडर रूट दो सौ बारह। अब ये अंडर रूट एक सौ छः अंडर रूट एक सौ छः से तो क्लियर हो गया कि दोनों साइड बराबर है, तो आइसोसेलेस हो गया। राइट एंगल बनाने के लिए इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर बराबर इसका स्क्वायर होना चाहिए। तो एक सौ छः का स्क्वायर मतलब एक सौ छः, एक सौ छः का स्क्वायर मतलब रूट का स्क्वायर मतलब एक सौ छः, और दोनों का स्क्वायर हो जाएगा दो सौ बारह, और ये किसके बराबर है, अंडर रूट दो सौ बारह के स्क्वायर के, तो दो सौ बारह। तो ये राइट एंगल भी है, राइट एंगल भी है, और साथ में ये आइसोसेलेस भी है। Prove that one plus sine A by one minus sine A equal sec A plus tan A. तो इस ऐसे सवाल में जब आप यहां देखते हैं रूट और यहां रूट नहीं देखते हैं, तो पहली बात यह है कि आपका इसका रूट हटाना है, उसके बाद ही आप आएगा। तो रूट हटाने के लिए हम इसे रैशनलाइज करेंगे। कहने का मतलब यह है कि हमारे पास यह है one plus sine A one minus sine A, इसको हम रैशनलाइज करेंगे, मतलब ऊपर नीचे अंडर रूट, अच्छा नीचे जो होता है उसके अपोजिट साइड से, अपोजिट साइन से मल्टीप्लाई करते हैं। ये वन माइनस साइन है तो वन प्लस साइन कर देते हैं इसको, तो ऊपर भी वन प्लस साइन होगा, one plus sine one plus sine क्या हो गया, वन प्लस साइन का होल स्क्वायर। और यह है A minus B A plus B, तो A square minus B square यानी कि one square minus sine square, one square minus sine square यानी कि one minus sine square, one minus sine square जानते हैं आप कॉस स्क्वायर होता है, तो ये कॉस स्क्वायर हो गया। और अंडर रूट था, अंडर रूट से ये और ये कटा आ, काट दीजिए क्योंकि अंडर रूट से स्क्वायर हट जाता है। One plus sine by cos, तो one plus sine by cos है, अब कॉस को मैं नीचे अलग अलग ले लेता हूँ, one by one by cos होगा सेक ए और साइन बाय कॉस हो गया टेन ए। यही आपका राइट हैंड साइड है। For an AP it is given that the first term A is given five, common difference is given and the nth term an is given fifty. Find n and the sum of first n terms Sn of an AP. तो क्या क्या दिया हुआ है इसमें, A दिया हुआ है, D दिया हुआ है, कॉमन डिफरेंस दिया हुआ है और लास्ट टर्म दिया हुआ है, और n निकालना है, Sn निकालना है। तो पहले तो आप जानते हैं कि an होता है a plus n minus one into D, तो an हमको दिया हुआ है पचास, पचास रख दीजिए। A है आपका पहला टर्म जो दिया हुआ है वो पाँच, n minus one into D, common difference कितना दिया हुआ है तीन, इसको यहां ले आइए, पचास माइनस पाँच हुआ पैंतालीस, ये कटेगा इसको पंद्रह और एक इधर जाएगा तो सोलह हो जाएगा, तो n बराबर सोलह हो गया। तो ये तो आ गया आपका सोलह। एस एन निकालना है, एस एन जो होता है वो होता है n by two, two A plus n minus one into D, ये भी अपना अपना सकते हैं आप, या सीधा A plus L last term. तो एन तो हमको मिल ही गया है, सिक्सटीन बाई टू कर दीजिए। ए कितना है, पहला टर्म हमारे पास पाँच है ही, आखिरी टर्म भी है आपके पास पचास है, तो हो जाएगा टू एट और ये होगा fifty five, eight into fifty five चार सौ चालीस। ये आपका सम ऑफ एन टर्म्स भी हो गया और एन भी आ गया आपका।
Construct a triangle ABC with sides BC equals 6, AB equals 5, ABC equals 60 degree. Then construct a triangle whose sides are 3 by 4 of the corresponding side of ABC. तो इसमें करना क्या है, एक एक करके मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले हम ये BC बनाएंगे, 6, इसका साइज होगा 6, तो ये BC हो गया, राइट। अब आपको ये AB 5 है और ABC आपको एंगल दिया है 60 डिग्री, तो यहां पर अपना जो प्रकार है उसको रखिए और यूं चला दीजिए। उसके बाद उतना ही लेके यहां से काट दीजिए, ये आपका हो गया 60 डिग्री। यहां की लेंथ नापिए आप करीबन 5 की, यहां से 5 की नापिए, ये 6 है और ये 5 की है, यहां पर नाप लीजिए और आप इन दोनों को ज्वाइन कर दीजिए, ये आपका ट्रायंगल बन गया। ये फर्स्ट काम हो गया। अब आपको बनाना है ट्रायंगल ऐसा whose sides are 3/4 of the corresponding sides of ABC। इस, इसके साइड के, इनके हर एक साइड के 3/4 है। तो कैसे करेंगे इसको, देखिए सबसे पहले आप क्या करिए, एक एक्यूट एंगल की लाइन ऐसे बना लीजिए। अब 3 और 4 में बड़ा कौन सा है, 4 बड़ा है, तो 4 भागों में इसको काटिए, बराबर भागों में, 1 2 3 और 4। अब 4 जब भाग में काट लिया आपने तो इसको जोड़ दीजिए। अब आप क्या करेंगे कि लाइन आपको इसके पैरेलल बनानी है, इसकी लाइन पैरेलल बना लेंगे। उसका उसका तरीका बताया आपको कैसे करते हैं। आप प्रकार लेते हैं यूं करके और एक आर्क काटते हैं, फिर ये लेंथ लेके यहां पर भी उसी से काटते हैं और ये लेंथ लेके यहां काट लेते हैं, ठीक। तो इसके इस ये लाइन बिल्कुल इसके पैरेलल होनी चाहिए, तो आपकी ये लाइन जाएगी पैरेलल। अब ये कितना भाग था, 4, ये कितने भाग हो गए, 3, यहां से यहां तक 3 भाग हो गए। ये काट लिया आपने। अब यहां पर भी आपको पैरेलल लाइन बनानी है, जैसे मैंने आपको बताया था कि ऐसे प्रकार लीजिए, ये लेंथ लीजिए, फिर इस तरीके से उसी प्रकार से ऐसे बनाइए और इसी लेंथ का काट दीजिए और फिर इसको इसके ये लाइन इसके पैरेलल बना दीजिए, राइट। क्या हुआ, बी, इसको बोल दीजिए ए डैश, इसको बोल दीजिए सी डैश। तो ये जो आपने बनाया है ये आपका 3/4 हो गया जो एक्चुअल ट्रायंगल है उसके। ये कंस्ट्रक्शन के प्रोसेस मैंने एक एक करके बता दीजिए, वो आपको एक एक करके लिखने भी है। Draw a circle of radius 3.5 centimeter. Take a point P outside the circle at a distance of 7 centimeter from the center of the circle and construct pair of tangents to the circle from the from that point. इसमें करना क्या है, draw a circle of radius. तो पहले आप तो क्या करिए कि रेडियस आपका 3.5 है तो मतलब डायमीटर होगा 7।
यहां से लीजिए, एक पॉइंट रखिए, 3.55 की लेंथ आप प्रकार में पेन से उससे स्केल से नापिए और एक सर्कल बना दीजिए। ये आपका सर्कल बन गया जिसकी रेडियस है 3.5। अब take a point P outside the circle at a distance of 7 centimetre. तो P outside the circle at a distance of 7 centimetre from the centre of the circle. तो यहां से आपको सेंटर से लेने आए तो ये 3.5 हो गया और 3.5 ले लीजिए, ये हो गया। And construct a pair of tangents to the circle from that point. तो अब आप क्या करेंगे, यहां से इसको लेंगे और यहां पर एक यहां पर रखिए अपना प्रकार का जो पॉइंट है और यूं काटिए, थोड़ा बड़ा बड़ा एंगल लीजिएगा और काट दीजिए। इसको लीजिए यूं काट दीजिए, फिर इसको लीजिए ऐसे काटिए और ऐसे काटिए, फिर इसको ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन कर लिया, आपने बना दिया परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। अब इसका रेडियस लेके आप यूं करके एक सर्कल बना दीजिए, ठीक है। ये एक पॉइंट मिल गया, ये एक पॉइंट मिल गया, दोनों को ज्वाइन कर लीजिए, बस आपका ये बन गया। ऐसे बनाना ये, ठीक। कैसे बना समझ गए ना आप? मैंने आपको जो प्रोसेस समझाया वो इसी तरीके से यहाँ पर बना हुआ है। आपने सबसे पहले एक सर्कल बना देना है, एक पहले एक सर्कल बना देना है जिसको कहा गया एक एक जो भी आप ओ एम माने, जो भी माने। फिर उसके बाद आपको क्या, ओ एम नहीं, एम वो पॉइंट है जो इंटरसेक्शन का, वो अलग आएगा। ओ लीजिए, 3.5 लीजिए, सर्कल बना दीजिए। फिर ओ से लेकर पी तक एक सेवन सेवन डिस्टेंस की लेंथ का एक लाइन बनाइए, इसको काटिए, मतलब इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर निकालिए, वो से एक सर्कल बना लीजिए। सर्कल यहाँ और यहाँ काटेगा, इसको ज्वाइन कर लीजिए, यही आपके टेंजेंट होंगे। Read the following passage and answer the question given at the end. सवाल पढ़ना है और आंसर बताना क्या आने वाला है। Diwali fair, Diwali fair, a game in a booth at a Diwali fair involves using a spinner first. तो इसमें स्पिनर है, ये स्पिनर यानी कि ये घूमता है और किसी नंबर पे आके ये ठहर जाता है। Then if the spinner stops on an even number, the player is allowed to pick a marble from a bag. तो यहां पर इवन नंबर कितने आप देख रहे हैं? इवन नंबर है दो और चार और छह और आठ और दस। दो, दो, चार, छह, आठ, दस, ये इवन नंबर हो गए। अगर इवन नंबर पे आता है तो player is allowed to pick a marble from the bag, तो वो मार्बल उठा सकेगा। The spinner and the marble in the bag are represented in figure, यहां पर आपको दिख भी रहा है। Prize are given when the black marble is picked up. Prize तब मिलेगा जब ब्लैक मार्बल इससे उठाया जाएगा। Shweta plays the same once, वो खेलती है इस गेम को। तो what is the probability that she will be allowed to pick a marble from the bag? पहली चीज तो वो मार्बल उठा सके उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है। तो इसमें देखिएगा सैंपल स्पेस हमारा जो जो टोटल इसमें नंबर्स हैं वो है कितने, एक दो चार छह आठ दस, एक दो तीन चार पाँच छह, कुल मिला के छह हमारे पास टोटल पॉसिबिलिटी है। और फेवरेबल कब है? जब इवन आएगा। इवन मैंने कितना बताया था, यहां से यहां तक, एक दो तीन चार पांच, तो number of favourable cases divided by number of possible cases five by six. तो ये हो गया आपका फाइव बाई सिक्स है कि वो प्रोबेबिलिटी की वो पिक कर सके, पहले तो उसको अलाउ किया जा सके कि वो बैग से निकाल सके, पहला तो ये हो गया। दूसरा है suppose that she is allowed to pick a marble from the bag, what is the probability of getting prize when it is given that the bag contains 20 balls out of which 6 are black? तो 20 पूरे इसमें बॉल्स हैं जिसमें 6 ब्लैक है। अब उसको प्राइस तभी मिलेगा जब ब्लैक आएंगे। तो इसमें भी यही हो गया कि 6 ब्लैक में से possibility, total number of favourable case हो गए 6, और टोटल नंबर ऑफ केसेस क्या है, कोई इसमें से कोई भी उठा सकती हूँ, तो आपका हो गया 20। तो ये फेवरेबल केस हो गया, नंबर ऑफ पॉसिबल केस हो गया, तो छह बटे बीस यानी कि तीन बटे दस, ये इसका सेकंड पार्ट का उत्तर हो गया। In a figure 9 a square P Q R, P Q R एक square is inscribed in a quadrant of O A Q B, ये सर्कल में। If the radius of the circle is six root two, ये सिक्स रूट टू है, find the area of the shaded region. इस ये शेडेड रीजन आपको निकालना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले तो हम एरिया निकाल लेंगे इस क्वाड्रेंट का, फिर एरिया निकालेंगे हम इस स्क्वायर का, दोनों को माइनस कर देंगे। तो उसके लिए हम क्या करना शुरू करेंगे, सबसे पहले देखिए ये आपके पास कितना है, सिक्स, ये सिक्स रूट टू है, तो ये भी सिक्स रूट टू होगा, ये भी मतलब ये भी सिक्स रूट टू है, ये भी सिक्स रूट टू है यानी कि पूरा का पूरा, और ये भी सिक्स रूट टू है क्योंकि तीनों ही तो रेडियस है, तीनों ही रेडियस है। अब यहां पर ये सिक्स रूट टू है और ट्रायंगल ओ पी क्यू के देखिए आप, ट्रायंगल क्या, O P Q, O P Q, इसमें हम क्या कर रहे हैं, क्योंकि ये ओ क्यू है, इसको इस तरह समझिए, ये मैं ये वाला ट्रायंगल बना रहा हूं, ये आपका ओ है, ये क्यू है, ये ए है, तो ओ क्यू स्क्वायर बराबर किसके होगा, O A square plus Q A square. लेकिन इसमें एक चीज और कर सकते हैं, आप ये वाला ट्रायंगल ले लीजिए, दोनों एक ही बात है, दोनों तरह से एक ही चीज आएगी यार। तो अगर मैं इसको ये कहूं कि मेरे पास ये ट्रायंगल है, यहां पर ओ क्यू स्क्वायर निकालना है, तो मैं O P square plus P Q square कर सकता हूं, यानी O P square plus P Q square. तो इसको मैं पी ले लेता हूं ना, ये पी है यहाँ पर, ये आगे है, तो ओ क्यू स्क्वायर बराबर होगा O P square plus P Q square, O Q square. O Q square हमें पता है सिक्स रूट टू है, ये सिक्स रूट टू है, तो six root two whole square बराबर, अब आप देखिए ये ओ पी और ओ क्यू बराबर है क्योंकि तो स्क्वायर है, दोनों साइड बराबर है, तो इसको ओ पी ही मान लेते हैं। तो O P two O P square हो गया ये। तो O P O P square O P square ये कितना हो गया? Six root two whole square. तो हो जाएगा six into six into root two into root two two हो गया, ये आपका टू है यहाँ पर। ओ पी स्क्वायर ये दोनों को काट दीजिए, ओ पी आ गया आ गया, ओ पी स्क्वायर है तो सिक्स, तो ओ पी सिक्स आ गया आपको, ये ये छः आ गया। तो एरिया कितना हुआ स्क्वायर का, हमने ये साइड निकाल लिया छः, एरिया कितना हो गया, एरिया साइड स्क्वायर होता है, तो इस इस स्क्वायर रीजन का एरिया हो गया सिक्स इंटू सिक्स यानी कि थर्टी सिक्स, सिक्स स्क्वायर। अब मैंने आपको कहा था हम ये क्या करेंगे कि पूरे इस ये ये पाई आर स्क्वायर तो पूरा सर्कल का एरिया होता है और इस इस पार्ट का क्योंकि क्वाड्रेंट है ये pi r square by four हो जाएगा। तो हम क्या कर रहे हैं, pi r square by four minus a square यानी कि माइनस इस स्क्वायर के एरिया को माइनस कर रहे हैं। तो पाई पाई हुआ three point one four, r कितना radius six root two whole square by four minus ये थर्टी सिक्स हम निकाल चुके हैं, ये आप कंप्यूट करेंगे आपका आएगा two twenty point five two centimetre square. ठीक है, ऐसे निकालना है। सेक्शन डी है ये, इसमें चार मार्क्स के सवाल हैं। Obtain other zeros of the polynomial, तो ये पॉलिनोमियल कुछ इस तरीके का है और इसके आपको दो जीरोस दिए हैं। जीरोस यानी रूट्स कहिए, मतलब रूट फाइव और माइनस रूट फाइव इसको सेटिस्फाई करते हैं, दो और निकालने हैं आपको। तो उसका तरीका मैं आपको बताऊंगा। पहले क्या करेंगे कि क्योंकि दो जीरोस आपके ऐसे हैं इनके, यानी आप जानते हैं क्योंकि x variable है तो x बराबर रूट फाइव और x बराबर माइनस रूट फाइव ये है। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, x minus root five equal zero, इसको लिख सकते हैं x plus root five equal zero, क्योंकि ये दोनों रूट दोनों के दोनों आपके इसके फैक्टर हैं, तो आप लिख सकते हैं x minus root five into x plus root five बराबर जीरो, या ये कहें कि बराबर जीरो रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको पता है कि ये दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो वो भी इसका फैक्टर होगा, यानी कि वो इसको भी डिवाइड करेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो a plus b a minus b दिख रहा है, तो x square minus root five का होल स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर माइनस फाइव हो गया। अब आपको बाकी दो निकालने हैं, तो आप क्या करेंगे, इसको जो आपका पी एक्स है इसको डिवाइड कर दीजिए एक्स स्क्वायर माइनस फाइव से। अब ये डिवीजन आपको आता है, नहीं आता तो मैं थोड़ा बताने की कोशिश करता हूँ। एक्स स्क्वायर माइनस फाइव यहाँ पर है या यहाँ पर आपका पॉलिनोमियल है, तो आपको चाहिए एक्स की पावर फोर और आपको टू चाहिए, तो ये एक्स स्क्वायर है, तो एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर लाइए ताकि एक्स फोर मिल जाए, और टू भी रखना पड़ेगा क्योंकि टू एक्स फोर मिल जाए। अब बाकी जो चीज बनेगी उससे आपको मतलब नहीं होना चाहिए क्योंकि हमको पहला सेम लाना है, बाकी जो आएगा वैसे हम लिखते चले जाएंगे। तो x square two x square ये टू एक्स फोर हो गया। अब फाइव के साथ मल्टीप्लाई आप किसको फाइव का मल्टीप्लिकेशन इस टू एक्स स्क्वायर से करेंगे तो क्या बनेगा आपका माइनस टेन एक्स स्क्वायर इस जगह पे। अब इनको ये तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे और मतलब दोनों इनको इनको ऐड करना है, और जिसका पावर होगा, जैसे एक्स स्क्वायर का पावर है, एक्स स्क्वायर का पावर है, उनको एक साथ लिखेंगे। एक्स स्क्वायर वाले को यहाँ मत लिखिएगा ना यहाँ लिखिएगा, उससे कोई सोल्यूशन मिलेगा नहीं आपको। तो क्या बना इसमें, ये तो कट गया, माइनस एक्स क्यूब आ गया, माइनस ग्यारह और माइनस दस, क्योंकि हमने यहाँ पर प्लस किया है तो ये आपका आया है माइनस एक्स क्यूब यहाँ हो गया, और ये आपको देता है माइनस एक्स स्क्वायर, क्योंकि हमने यहाँ पर माइनस किया, ध्यान रखिएगा ये टू एक्स को टू एक्स की पावर फोर, यानी कि सारे साइन चेंज हो गए, ये माइनस होगा ये प्लस हो जाएगा, तो टेन माइनस इलेवन हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर, बाकी उतार दीजिए नीचे फाइव एक्स। अभी फाइव को उतारने की जरूरत नहीं है, चाहे तो उतार लीजिए, लेकिन उसको उतारने की जरूरत नहीं है अभी। अब क्या करेंगे, हमको एक्स क्यूब चाहिए, पहला वाला देखते हैं, एक्स क्यूब चाहिए तो यहाँ पर माइनस एक्स क्यूब चाहिए, तो एक्स स्क्वायर है तो एक्स क्यूब के लिए एक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और क्योंकि माइनस चाहिए इसलिए माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो माइनस एक्स और एक्स स्क्वायर क्या हो गया, माइनस एक्स क्यूब हो गया। यहाँ पर माइनस एक्स स्क्वायर है ही आपका, और माइनस फाइव और यहाँ पर एक्स स्क्वायर माइनस हमने मल्टीप्लाई किससे किस, किससे किया इसको ध्यान रखिएगा, एक्स स्क्वायर माइनस फाइव को हमने मल्टीप्लाई किया है एक्स से, तो x square x cube minus x cube और माइनस फाइव के साथ फिर आप एक्स एक्स से इससे मल्टीप्लाई करेंगे जिससे इसको किया है तो माइनस फाइव एक्स आ जाएगा। अब दोनों को माइनस कर दीजिए, माइनस करेंगे तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, ये माइनस एक्स को नीचे ले जाइए, ये दोनों आपका कैंसिल हो गया, और पांच आप नीचे उतारिए। अब आपको माइनस एक्स स्क्वायर चाहिए, तो मैं आपको यहाँ बता ही देता हूँ, जो मैं आपको समझा रहा हूँ, एक्स स्क्वायर माइनस फाइव इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं किससे, अब अब हमको माइनस एक्स स्क्वायर चाहिए, तो हम माइनस एक्स स्क्वायर चाहिए तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे केवल, क्योंकि माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस एक्स स्क्वायर मिल जाएगा, और ये हो जाएगा माइनस फाइव और माइनस ये plus five, minus x square plus five मिल गया यहाँ पे, minus x square plus five लिख दीजिए, तो खैर खैर आप सब्ट्रैक्ट करेंगे तो दोनों कट जाएंगे, जीरो आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि जब हमने इसको इससे डिवाइड किया तो यहाँ पर हमें जो टर्म आया ये भी इसको डिवाइड कर, मतलब ये भी एक ये फैक्टर है इसका, तो two x square minus x minus one, अब two x x square minus x minus one एक फैक्टर है, तो two x square minus x minus one को हम लिख सकते हैं two x square minus two x minus plus x minus one बराबर जीरो। क्यों? क्योंकि माइनस एक्स को हमने लिखा minus two x plus x, इस यहाँ से आप क्या करिए कि टू एक्स बाहर ले लीजिए, तो ये मिलेगा एक्स माइनस वन, यहाँ पर आप वन ले लीजिए एक्स माइनस वन, तो आपको मिलेगा x minus one into two x plus one बराबर जीरो। इसको जीरो रखेंगे तो एक्स वन मिलेगा, इसको जीरो रखेंगे तो एक्स आपको माइनस हाफ मिलेगा। तो चार फैक्टर हो गए, root five minus root five, one और माइनस हाफ, ये इसके बाकी जो दो फैक्टर्स हैं वो या जीरोस कहें रूट्स कहें, वो वन और माइनस हाफ होंगे। इसी तरीके का सवाल है, what minimum must be added to this so that the resulting polynomial will be divisible by this. तो होगा क्या, हम इसको इसका इससे डिवाइड करेंगे। अब देखिए जैसे मैंने टू लिया और मैंने कहा कि यहाँ नाइन से मैंने नाइन को टू से डिवाइड किया तो टू फोर ज़ा एट बचा वन। तो अगर मैं इस वन को इस वन को नाइन में जोड़ दूं तो क्या होगा, टू से डिवाइड करिए पूरा डिवाइड हो जाएगा, रिमाइंडर जीरो आना चाहिए। तो ये टेन है तो टू फाइव ज़ा टेन, जीरो हो गया। तो ये जो रिमाइंडर आया वो हम इसमें ऐड करेंगे, रिमाइंडर को ऐड कर देंगे तो ये पूरी तरीके से डिवाइड हो जाएगा। तो यही काम करेंगे हम, x square minus four x plus eight और ये जो पी एक्स है और इसको क्यू एक्स कह दीजिए, तो p x by q x कर रहे हैं हम, तो यहाँ डिवाइड करेंगे। डिवाइड का मैंने आपको तरीका समझा दिया है ना, अभी आप समझ गए होंगे क्या करना है। फिर से मैं बता देता हूँ। यहाँ हमको चाहिए जैसे टू एक्स क्यूब चाहिए, तो यहाँ पर पूरे को x square minus four x plus eight को यहाँ पर आपको टू एक्स क्यूब चाहिए, तो टू इंटू एक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो टू एक्स क्यूब आ गया। बाकी जो आता रहेगा वो तो आता रहेगा, वो हम यहाँ लिख देंगे। तो ये हो जाएगा माइनस फोर टू ज़ा एट एक्स स्क्वायर और प्लस एट टू ज़ा सिक्सटीन एक्स, तो यहाँ लिख दिया। जो फिर नेगेटिव नेगेटिव लगाएंगे यहाँ पर, यानी कि सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये दोनों कैंसिल, और यहाँ पर नेगेटिव आएगा तो फाइव एट माइनस थ्री हो गया फाइव एक्स स्क्वायर, यहाँ पर नेगेटिव आएगा six minus sixteen minus ten x और सेवन को उतार लीजिए। और फाइव एक्स स्क्वायर से करना है, five square minus ten x plus seven, तो यहाँ पर आपको फाइव केवल फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको पूरे को, यहाँ पूरा उतर जाएगा, ये दोनों कैंसिल, यहाँ पर आपका दस एक्स, यहाँ माइनस थर्टी थ्री। इसके आगे पॉसिबिलिटी है नहीं, इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे ताकि एक्स आए, पॉसिबिलिटी है नहीं। तो ये जो चीज है, ये जो आई है, यही आपको ये इसको ऐड करना पड़ेगा किसमें, यहां पर what must what minimum must be added, तो इसको हमको इसके साथ ऐड करना पड़ेगा ताकि अब पूरा का पूरा ये आराम से, मतलब ये जो टर्म है, मैं इसको अगर के मानूं तो अगर मैं के यहां रख दूं तो के के साथ जोड़ूं तो ये पूरा डिवाइड हो जाएगा। Prove that the ratio of areas of two similar triangles is equal to the square of the ratio of their corresponding sides. अब इसको समझिएगा थोड़ा सा, इसमें दो चार चीजें इसमें इन्वॉल्व हैं। हमको क्या करना है कि ratio of the areas of two similar triangles, पहले मैं आपको बता दूं, दो सिमिलर ट्रायंगल्स हमने यहाँ लिए हैं, एक है एबीसी, एक है पीक्यूआर। ध्यान रखिएगा है ना, करस्पॉन्डिंग साइड्स बहुत बड़ी मैटर करेंगे, बहुत ध्यान से देख लीजिए एबीसी और पीक्यूआर। अब इसमें एबीसी में एएम परपेंडिकुलर डाला, यहाँ पर एम परपेंडिकुलर आया है इस पे, पी से एन परपेंडिकुलर डाला, एन क्यू आर पे आया है। अब हमको बताना यह है कि दो triangles ABC P Q R, ये इस तरीके से हमें दिया हुआ है कि ये दोनों सिमिलर है, यानी कि ये सिमिलर है। अब सिमिलर है तो एरिया जो होगा इस ट्रायंगल का, इस ट्रायंगल का, इन दोनों का एरिया का, वो करस्पॉन्डिंग साइड के square square of the ratio, ratio of the square, तो रेशियो और स्क्वायर कर दीजिए तीनों का, उसके बराबर होगा एक एक करके, मतलब इसके बराबर भी, इसके बराबर भी, इसके बराबर भी, यानी A B by P Q whole square, A C by P R whole square और B C by Q R whole square, ये आपको बताना है। तो हमने परपेंडिकुलर क्यों ड्रॉप की, मैं आपको बताता हूं। परपेंडिकुलर इसलिए ड्रॉप की कि हम पहले एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी निकालेंगे। तो पहले मैं आपको बता दूं क्या एरिया ऑफ ट्रायंगल होगा। एरिया ऑफ ट्रायंगल हमेशा half into base into altitude होता है, तो हाफ इंटू बेस इसमें बीसी हो गया, ऑल्टीट्यूड हमने ड्रॉप किए एएम, ठीक, तो half into BC into AM, ध्यान रहेगा, इसका भी बता देता हूं लगे हाथ।
इसका एरिया होगा half into base into altitude, half base Q R और ऑल्टीट्यूड पी एन। तो एरिया जो है ट्रायंगल एबीसी का half B C M, area है ट्रायंगल पी क्यू आर का हाफ क्यू आर पी एन। इन दोनों को हम डिवाइड करेंगे, इन दोनों को हम डिवाइड करेंगे तो आप देखेंगे कि जब हम इसको डिवाइड करेंगे हाफ हाफ कैंसिल हो गया, तो B C by Q R और ए एम बाय पी एन आ गया। अब यहां तक छोड़ दीजिए, अब आप देखिएगा हम क्या करने वाले हैं। यहां दोनों जो ट्रायंगल है आपको क्लियर दिया हुआ है कि ये दोनों सिमिलर है, लेकिन हम बात करेंगे एबीसी और हम बात करेंगे पी क्यू एन, मतलब ये वाले ट्रायंगल की। ध्यान रखिएगा मैं पी क्यू एन की बात कर रहा हूं, एबीसी तो पूरा हो गया, मैं बात कर रहा हूं पी क्यू एन की। तो इसमें एंगल बी और एंगल क्यू बराबर है क्योंकि दोनों सिमिलर है, एंगल एम और एंगल एन बराबर क्योंकि परपेंडिकुलर है, दोनों 90 डिग्री है। इसके क्योंकि हमारे पास आर दो एंगल आपको मिल ही गए, दो एंगल मिल गए, तो ए ए एंगल एंगल मिल गया तो सिमिलर हो जाता है वैसे ही। तो आप ये बताएंगे कि एंगल ट्रायंगल ए, ये मैंने जो बताया था एबीसी, इसको एबीएम कर देता हूं। हम ले रहे हैं एबीएम, अब हम ले रहे हैं एबीएम और हम ले रहे हैं पी क्यू एन, तो ये दोनों हमने सिमिलर बता दिए। तो इससे क्या हुआ, अब सिमिलर है तो A M by P N बराबर A B by P Q, A B by Q क्यों, क्योंकि ये दोनों हमने ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल सिमिलर बता दिया। इसके अलावा एक और चीज देख लीजिए, वैसे हमारा जो सोल्यूशन है A M by P N हमारा यहीं से मिल जाने वाला है, लेकिन हम थोड़ा सा और करेंगे इसको। क्या करेंगे अब देखिएगा, हम ए बी ये ट्रायंगल ए बी सी और पी क्यू आर क्योंकि ये सिमिलर हैं ही, तो हम क्या करेंगे A B by P Q, A C by P R और B C by Q R, ये तो ये तो हम कर देंगे, ये तो हमें क्या क्वेश्चन में ही दे रखा है, तो इसको कर देंगे। अब आपने देखा था area of triangle ABC by P Q R क्या निकाला था हमने, B C by Q R into A M by P N. अब आप देखिए कि जब हम यहां पर A B by P Q और A B by P Q और A M by P N लिख रहे हैं, कहने का मतलब A M by P N और A B by P Q, यहां पर हमारा, क्योंकि ये कैसे लिख लिया हमने, हम चेंज करेंगे कि A B area of triangle ये हमने बनाया B C by Q R A M by P N, तो ए एम बाय पी एन तो आप देख ही रहे हैं, A B by P Q, A B by P Q की जगह ये जो B C by Q R है, B C by Q R की जगह हम लिख रहे हैं A B by P Q, इसमें कोई समस्या नहीं है, इसकी जगह हमने ये लिख दिया, यहां से और यहां से हमने मैच करा के A B by P Q लिख दिया, ये क्लियर हो गया। अब A B by P Q हो गया, अब A M by P N देखिए यहां पर A B A B by P Q है, तो यहां से उठा लीजिए, इसकी जगह A B by P Q रख दीजिए, तो ए बी स्क्वायर और पी क्यू स्क्वायर, ठीक, ये हो गया। अब इसी तरीके से आप इसको रख, इसको रखें, इसको रखें, इसको रखेंगे तो तीन चीजें मिलेंगी। जैसे आपका A B by P Q whole square मिला है, इस तरीके से आपको P C by Q R square भी मिल जाएगा, C A by R P whole square भी मिल जाएगा। केवल आपको ये एक, जैसे हमने एक बार ये तब्दील किया तो दूसरी बार ये कर दीजिए, तीसरी बार ये कर दीजिए, ऐसे होगा।
Sum of the areas of two squares is 544 meter square. If the difference of their perimeter is 32 meter, find the sides of two squares. पहले मैं क्या करता हूं कि आपके पास दो स्क्वायर्स हैं, रेक्टेंगल जैसे दिख रहे हैं तो स्क्वायर है, ये स्क्वायर वन हो गया, ये स्क्वायर टू हो गया। Sum of the areas of two squares is 544। उसका मतलब क्या है, आप इसका साइड मान लीजिए x और इसका साइड मान लीजिए y। इसका एरिया क्या होगा, एक्स स्क्वायर, साइड स्क्वायर होता है। इसका एरिया क्या होगा, वाई स्क्वायर। इन दोनों को जोड़ेंगे x square plus y square को, तो आपको मिल रहा है 544। ठीक, अब पेरीमीटर लीजिए, पेरीमीटर का जो डिफरेंस है वो 32 है। पेरीमीटर क्या होता है, सम ऑफ द साइड्स। तो ये x है तो 4x हो जाएगा ये, और इसको हम कहेंगे 4y। डिफरेंस दिया 4x माइनस फोर वाई बराबर दिया 32। अब हम ये मान के चल रहे हैं कि x ग्रेटर देन y है, तभी हम ये कर पाएंगे, ये मान के चल रहे हैं, अदरवाइज फिर ये नेगेटिव में आ जाएगा, तो हम मान के चल रहे हैं। अब इससे क्या मिला हमें, x माइनस वाई बराबर मिला 4 कॉमन ले लीजिए, यहाँ डिवाइड कर दीजिए, एट फोर थर्टी टू, एट हो गया। X माइनस वाई बराबर एट हो गया, हमको इसमें यहाँ रख देते हैं, यानी x की जगह आप रख दीजिए एट प्लस वाई, या जैसे भी आप जैसे भी सॉल्व करना चाहें, तो x की जगह मैं एट प्लस वाई रख देता हूँ, तो एट प्लस वाई का whole square plus y square बराबर यहाँ पर आपका आ जाएगा 544। इससे y सॉल्व कर लीजिएगा, y सॉल्व कर लेंगे ना आप, या फिर आप क्या करिए, इसको y को लिखिए x minus eight, x minus eight है, यहाँ इसी तरीके से रख दीजिए, एक्स स्क्वायर प्लस आपने x माइनस एट का होल स्क्वायर बराबर 544। इसमें x के लिए सॉल्व कर देंगे, अगर सॉल्व में कोई समस्या हो तो यहाँ सोल्यूशन दिया हुआ है, इसको आप समझ लीजिए। तो आपका ये x इससे मिल जाएगा, ठीक, x आपका मिलेगा। अब साइड कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, तो x हम 20 लेंगे, आपका जो 20 आएगा। अगर हम यहां से सॉल्व करते हैं तो आपका y पहले आएगा, तो y आपका 12 आ जाएगा, लेकिन हम पहले x निकालना चाहते हैं तो x निकाल लें। तो x 20 है तो x 20 है, नेगेटिव मत लीजिएगा, y आपका x माइनस एट होगा, यानी कि 20 माइनस एट बारह, तो साइड हो गया 20 और 12, इसका साइड हो गया 20 और इसका साइड हो गया 12। अब और में सवाल है, और में द मोटर बोट एक नौका है, motor boat whose speed is 18 kilometer an hour is in still water, takes 1 hour more to go for 24 kilometer upstream than to return downstream to the same spot. Find the speed of the stream. तो इसमें कुछ चीजें हमें समझनी होती है। पहली चीज तो ये है कि ये स्ट्रीम है और आपकी ये नौका है, जो स्पीड बोर्ड जो स्पीड बोर्ड दिया हुआ है आपको, इसकी स्पीड बोर्ड की स्पीड दी हुई है वह 18 किलोमीटर प्रति घंटे, तो 18 लिख देता हूं, स्पीड है 18, बस 18 लिख दीजिए। अब हम ये ध्यान रखिए कि स्ट्रीम तो बह रही है ना, मतलब पानी तो बह रहा है, रिवर स्ट्रीम तो बह रही है। तो अब मान लीजिए इसकी स्पीड x है, अब जब ये नीचे की तरफ जाएगी यहां पर तो ये स्पीड इसको हेल्प करेगी, तो स्पीड जो होगी डाउन स्ट्रीम, डाउन स्ट्रीम ये इसको मदद करेगी, और हम ये 18 है ही इसकी स्पीड, x इस पे प्लस कर दीजिए 18 प्लस एक्स। लेकिन जब ये वापस आएगी तो क्योंकि स्ट्रीम इस तरफ जा रही है और ये वापस नौका इस तरफ जाएगी तो इतना मेहनत करनी पड़ेगी इसको, तो ये इसकी स्पीड कम करेगी। तो स्पीड जो होगी अपस्ट्रीम वो जाएगी आपकी 18 माइनस एक्स। ये क्लियर हो गया, ये हो गया। अब क्वेश्चन में दिया हुआ है, हम जानते हैं कि टाइम होता है distance by speed, distance by speed होता है। डिस्टेंस दिया है 24, मतलब यहां एक दूरी दी है, ये 24 डिस्टेंस दिया हुआ है। तो टाइम होता है डिस्टेंस बाय स्पीड, टाइम आपको दिया है डिस्टेंस, डिस्टेंस कितना है 24 किलोमीटर में, तो 24 में रहने देते हैं। स्पीड आपकी कितनी हो गई, अभी हम स्पीड लिखते हैं, अभी यहाँ स्पीड बताऊंगा आपको, स्पीड अभी बाद में लिखेंगे। लेकिन आपको ये दिया है कि जो दोनों के समय का अंतर, यहां जाने का और यहां जाने के समय का अंतर है वो एक घंटा है, वो एक घंटा है। यानी आप क्या करेंगे, 24 मैं टाइम निकाल रहा हूं, जैसे आपको कहूं T two minus T one बराबर वन, टी टू ध्यान रखिए ये हमेशा बड़ी संख्या होनी चाहिए, तो ये वाली आपकी जो होगी वो ऐसा होगा जिसके नीचे डिनोमिनेटर में कम संख्या होगी। कहने का मतलब कि जब आप ये 24 बाय ये आप स्पीड हम यूज करें अपस्ट्रीम 18 माइनस एक्स, क्योंकि ये संख्या कम है। जब संख्या कम होती है, जैसे मैंने आपको कहा 24 को मैं 4 से डिवाइड करूं और 24 को मैं 6 से डिवाइड करूं, तो 4 6 24 आता है, 6 4 24 आता है। जिसके नीचे छोटी संख्या होगी वो बड़ा नंबर देगा, इसीलिए हमने, क्योंकि हम माइनस कर रहे हैं ना, तो हमें ध्यान देना होगा कि बड़ी संख्या पहले हो। 24 by eighteen minus x minus twenty four by ये टी टू हो गया, टाइम होता है डिस्टेंस बाय स्पीड, डिस्टेंस तो 24 24 दोनों में आएगा, एक की स्पीड 18 माइनस है, एक की स्पीड मतलब नीचे वो नीचे और ऊपर जाने की हमने स्पीड निकाल ली है, 18 प्लस एक्स हो गया, ये बराबर हो गया वन। अब आपको केवल इसको सॉल्व करना है, बस आपको एक्स निकालना है। ये मैंने आपको लॉजिक बता दिया, यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कैसे होगा ये। 18 प्लस एक्स यहाँ ले जाइए, 18 माइनस एक्स यहाँ ले जाइए, 18 18 माइनस एक्स 18 प्लस एक्स होता है, A square minus B square का फॉर्मूला लगाइए, 18 स्क्वायर होता है 324, 324 माइनस एक्स स्क्वायर, इसमें ये अठारह अठारह हटा दीजिए, यहाँ पर टू एक्स आएगा, 24 यहाँ ले आइए। उसके बाद एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, आप देखेंगे दो वैल्यूज आएंगी, एक छह और एक माइनस फिफ्टी फोर, नेगेटिव कभी नहीं आ सकता तो ये हटा दीजिए, एक्स आपका सिक्स आ गया, स्पीड ऑफ द स्ट्रीम आपकी सिक्स किलोमीटर एन आवर आ गई। A solid toy is in the form of hemisphere surmounted by a right circular cone of same radius. The height of the cone is 10 centimeter and the radius of the base is 9 centimeter. Determine the volume of the toy. Also find the area of the colored sheet required to cover this toy. पहले फिगर को समझते हैं।
ये टॉय को समझ गए आप? देखिए ये पूरा टॉय है, यानी कि ये खिलौना है। इस खिलौने में एक कोन है और नीचे आपका हेमिस्फीयर है, एक कोन है, हेमिस्फीयर है। ध्यान रखिएगा कि जो हेमिस्फीयर है इसका एक यहाँ पर सरफेस है, इस सरफेस पे ही कोन है। इसका मतलब ये जो सर्कल इसके ऊपर आ रहा है हेमिस्फीयर के, वही सर्कल इसका बेस है कोन का, तो इसका भी रेडियस इस कोन का और इसका भी रेडियस सेम होगा। रेडियस सात सेंटीमीटर, रेडियस आपको दिया है, रेडियस ऑफ the base सात सेंटीमीटर, और इसकी हाइट दिया है आपको टेन, इसकी हाइट दी है टेन। तो वॉल्यूम क्या निकालेंगे, इसका वॉल्यूम और इसका वॉल्यूम को ऐड कर देंगे। वॉल्यूम टाई होगा, वॉल्यूम कोन का और वॉल्यूम का हेमिस्फीयर का ऐड करेंगे। वॉल्यूम जो होता है हेमिस्फीयर का होता है two by three pi r cube, और इसका हेमिस ये कोन का होता है one by three pi r square h. R आपके पास सात है, एच आपके पास टेन है, तो निकाल लेंगे one by three pi r square h plus two r, अगर इससे कॉमन लेते हैं तो सारी वैल्यूज आपके पास है, one two three two centimetre cube आ जाएगा। ठीक, ये आपके सामने है सोल्यूशन, कोई दिक्कत तो बताइएगा। क्लियर आपको कैलकुलेशन करना है। अब आपको एरिया निकालना है। एरिया जो है वो सर्कुलर शीट जो इस पे कवर किया जाएगा, यानी कि आपको कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना है। अब देखिएगा इसका जो कर्व्ड सरफेस एरिया होता है वो तो पाई आर एल होता है। किसी भी कोन का जो कर्व्ड सरफेस एरिया होता है वो होता, वो होता है पाई आर एल। इसके अलावा जो कर्व्ड सरफेस एरिया होता है हेमिस्फीयर का वो होता है two pi r square plus, plus ये पाई आर स्क्वायर. इसको हम जोड़ नहीं पाएंगे, क्यों? क्योंकि हम ऑलरेडी पाई आर एल में, क्योंकि यहां पर जब ये कवर्ड है तो ये जगह तो आएगी नहीं, ये आएगी नहीं, राइट। तो आप केवल इसका कर्व्ड सरफेस एरिया, इसका कर्व्ड सरफेस एरिया लेंगे, यानी कि इसका कर्व्ड सरफेस एरिया तो पाई आर एल, इसका कर्व्ड सरफेस एरिया होगा आपका टू पाई आर स्क्वायर, इन दोनों को जोड़ देंगे आर एल, ये सब आपके पास है, क्योंकि देखिएगा आपके पास जो अंडर रूट फोर्टी नाइन कैसे आया मैं आपको बता देता हूं। ये दस है, ये सात है, ये कैसे निकलेगा? ये निकलेगा, हम लगाएंगे इसमें Pythagoras theorem, seven square plus ten का whole square under root, seven square होता है फोर्टी नाइन, टेन स्क्वायर होता है हंड्रेड अंडर रूट, यानी कि अंडर रूट वन फोर्टी नाइन। यही चीज दी है ट्वेल्व पॉइंट टू, तो एल आप डायरेक्ट ट्वेल्व पॉइंट टू यूज करेंगे और इससे हमारा एल आ गया। यहाँ पर मैंने करके भी आपको दर्शा दिया, ये एल हो गया। तो यहाँ पर सारी वैल्यू रखिए और आप जब निकालेंगे इसका स्लैंट जो एरिया निकालना था तो वो एरिया आपका आ चुका है इस जगह पे five, five seventy six point four centimetre square. The statue 1.6 uh, meter tall stands on the top of pedestal. From a point on the ground, the angle of elevation of the top of the statue is 60 degree, and from the same point, the angle of elevation of the top of the pedestal is 45 degree. Find the height of the pedestal.
मैं इसको पहले सवाल आपको समझा दूं। देखिए ये हो रहा है कि यहाँ पर एक पेडेस्टल है। पेडेस्टल मतलब ये होता है कि कोई भी चीज आपको लगानी है स्टैचू वगैरह, तो उसके नीचे का जो बेस बनता है उसे पेडेस्टल कहते हैं। तो यहाँ आपका पेडेस्टल है, उसके ऊपर स्टैचू लगा हुआ है। यहाँ से आप एक ऑब्जर्विंग पॉइंट है, यहाँ से जब ऑब्जर्व कर रहे हैं आप पेडेस्टल का टॉप, तो आपको मिल रहा है ये 45 डिग्री। जैसे ही आप ऊपर जाएंगे इस, इसका, इसको देखने लगेंगे तो एंगल बन जाएगा 60 डिग्री। जो स्टैचू है उसकी हाइट दी है 1.6, पेडेस्टल की हाइट आपको निकालनी है, find the height of the pedestal. तो हम क्या मान, मान लेते हैं, इसको एच मान लेते हैं, ये एच हो गया। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ट्रायंगल ले रहे हैं पूरा बड़ा वाला ए सी पी। इस ट्रायंगल में देखिएगा, मैं यहीं से समझाता हूं आपको। इसका एंगल है 60 डिग्री, तो tan 60 बराबर होगा परपेंडिकुलर यानी कि पूरा ए सी, जिसमें 1.6 प्लस एच करेंगे, 1.6 प्लस एच, इसको आप कह सकते हैं A B plus B C 1.6 plus H और डिवाइडेड बाय पी सी, ये पी सी, अभी पी सी नहीं पता, इसको अब छोड़ देते हैं क्योंकि इसको हटाएंगे अभी। अब अगले वाले में क्या करेंगे, ट्रायंगल हम ये ले रहे हैं छोटा वाला बीपीसी, बीपीसी वाला ट्रायंगल लेंगे। इसमें tan 45 डिग्री क्या होगा, tan 45 होगा BC by PC, perpendicular by base, H by PC. तो tan 45 तो खैर वन ही होता है, तो एच और पीसी बराबर हो गए। तो इसकी जगह आप एच रख देंगे, इसकी जगह आप एच रख देंगे, या तो आप डिवाइड कर लें, वैसे आवश्यकता नहीं है क्योंकि एच बराबर पीसी है, तो सीधा इसकी जगह पीसी की जगह एच रख दें। और यहां से आपको एच निकालना है, ये एच निकालेंगे ना आप यहाँ से, कुछ कैलकुलेशन आपके सामने। इसमें बस एक, एक थोड़ी सी एक कार्रवाई करनी पड़ेगी, बहुत आसान है। करना यह है कि आपको रेशनलाइज करना पड़ेगा, यानी रूट थ्री माइनस वन जो नीचे आ रहा है ना यहाँ पे, इस जगह पे आप यहाँ पर देखिए एच यहाँ पर आएगा ना, तो H root three minus H है, इससे एच कॉमन ले लीजिएगा तो रूट थ्री माइनस वन आएगा। रूट थ्री माइनस वन को नीचे ले जाइए तो one point six by root three minus one आया। ऊपर नीचे root three plus one, root three plus one से मल्टीप्लाई कर दीजिए, नीचे आपका A square minus B square यानी कि थ्री माइनस वन तो आपका टू हो जाएगा, ऊपर आपका one point six into root three plus one यहीं पर रख दीजिए, या फिर आप रूट थ्री की value one point seven three two रख के आप ये फाइनल वैल्यू निकाल सकते हैं। From the following data draw a less than ogive and hence find the median of the diagram. तो ये थोड़ा इसमें दो तीन चीजें हैं, आप मैं इस तरीके से समझाऊंगा आपको, तो बहुत ध्यान से देखते रहिएगा, थोड़ा लंबा है इसमें। और इसके अलावा एक और चीज है, आपको एक दो, दो पार्ट में दिए हुए हैं, यानी कि आप ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं। तो पहले ये वाला सॉल्व करते हैं। इसमें सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि ये जीरो से टेन, टेन टू ट्वेंटी जो आपका ये है, इसको लेस देन होगी कैसे बनाएंगे। पहले zero to ten number of person कितने इसमें पांच, दस से बीस, अब दस से बीस ये पांच हो गए। जब हम जीरो टू टेन लेंगे और टेन टू ट्वेंटी लेंगे तो हम यहां पर लिखेंगे नंबर ऑफ पर्सन यहां लिख देंगे। इसके बाद हम जब निकालना शुरू करेंगे तो हम निकालना है ये लेस देन टेन, तो जीरो से दस, दस के नीचे क्या है पांच। जब हम लेस देन ट्वेंटी लिखेंगे तो ट्वेंटी से नीचे कितना हो गया पांच और पंद्रह, तो बीस आ जाएगा। जब हम लेस देन थर्टी लिखेंगे तो थर्टी के नीचे कितने कितने, पांच भी है, पंद्रह भी है, बीस भी है, तो तीनों को जोड़ के यहाँ लिखेंगे चालीस। लेस देन फोर्टी मतलब चालीस से नीचे क्या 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 है, ये तीनों तो है ही, पच्चीस भी है, सिक्सटी फाइव हो गया। लेस देन फिफ्टी मतलब ये चारों तो है ही, पचास से नीचे पंद्रह भी हो गया, तो ये लेस देन फिफ्टी। ये आपका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है। इसी तरीके से आप पचास से साठ less than sixty less than seventy भी करेंगे तो ये नाइन्टी वन कर, ये आपका ये नंबर्स आ गए, ये नंबर आ गए। अब कोऑर्डिनेट्स हमको बनाने हैं, जब हम ओगी बनाते हैं तो हमारे कोऑर्डिनेट्स क्या क्या आएंगे। आप ध्यान से देखिए, यहां पर हो गया आपका दस, ये दस पांच बीस बीस और तीस चालीस चालीस पैंसठ, यानी कि दस पांच बीस, ये एक्स कोऑर्डिनेट, ये वाई कोऑर्डिनेट, ये एक्स कोऑर्डिनेट, ये वाई कोऑर्डिनेट, ये thirty forty X coordinate Y coordinate, forty sixty five X coordinate Y coordinate, fifty eighty X coordinate Y coordinate, साठ इक्यानवे सिक्सटी नाइन्टी वन और सेवेंटी और सौ। क्लियर हो गया। अब देखिए यहाँ पर कैपिटल एन कितना है टोटल, अगर हम इसको जोड़ें तो नौ आ रहा है सौ, एन बाई टू कितना है फिफ्टी, हाफ करेंगे तो फिफ्टी। और मीडियन क्या है इसकी, मीडियन, इसका मीडियन आपका आ रहा है चौंतीस। मीडियन निकालने का तरीका आपको आइडिया है या फिर थोड़ा इसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, पहले मैं आपको यहां पर बता दूंगा जरा। इसको आपको मीडियंस हम डायग्राम से ही निकालेंगे, राइट। लेस देन हमने कर लिया, होगी बनाएंगे, यहीं से हम मीडियन निकालेंगे। देखिए कैसे, सबसे पहले आप देखें कि जो मैंने आपको पॉइंट्स बताए थे वो यहां पर आप मार्क करेंगे। अपर लिमिट्स हमने ली यहाँ की, ये सारी अपर लिमिट्स ले ली ये वाली, और यहाँ पर क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी लगा दी। आपको पता है दस पांच डालना है तो दस यहाँ दस लीजिए, यहाँ यहाँ एक्स दस वाई पांच, ये पॉइंट हो गया। ऐसे करते करते सारे पॉइंट दे दीजिए, ये सारे पॉइंट हो गए इस जगह पे। अब आपका देखिए ये जो मीडियन आया है ये थर्टी फोर किस तरीके से आया है, इसको मैं समझाने की कोशिश करता हूं आपको। पहले आप देखिए कि ये आपका एन बाई टू आया पचास, ये एन कंप्लीट है, एन एन बाई टू कितना पचास। अब इस पचास पे, इस फिफ्टी पे आप देखिए कि कौन सी अपर लिमिट की वैल्यू आ रही है। तो मैं यहाँ फिफ्टी पे आता हूँ, फिफ्टी पे आए और यहाँ पर क्या वैल्यू आ रही है, जो भी आ रही है इसको आप नीचे ड्रॉप कर दीजिए, ये आपका थर्टी फोर आ जाएगा, ऐसे आएगा ये। अब आपको पहले सवाल दोबारा दिखा देता हूं। यह है the distribution given below shows the number of wickets taken by bowlers in one day cricket matches. Find the mean and the medium median of the number of wickets taken. Number of wickets ये है, नंबर ऑफ बॉलर्स ये है। तो इसको टेबुलर फॉर्म में बनाएंगे। यहां देखिएगा हमने क्या किया, नंबर ऑफ विकेट्स ये जो भी दिया है हमने यहां लिख दिया वैसे ही। अब हम क्या करेंगे, इसको लिखाएंगे एक्स आई, मतलब हमारा ये पहले तो हमको मिड लेना पड़ेगा ट्वेंटी प्लस सिक्सटी, क्योंकि रेंज में तो नहीं चल पाएंगे ना, हमें एक सेंटर पॉइंट चाहिए। तो twenty plus sixty by two यानी चालीस, sixty plus hundred by two eighty, hundred plus one forty by two one twenty, इस तरीके से सारे कर लेंगे। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे कि हम एक अज्यूम मीन लेंगे और अज्यूम मीन लेने के बाद हम यहाँ पर हर एक वैल्यू जो हमारी आई है एक्स आई उसको इससे माइनस करेंगे और डिवाइडेड बाय फिर एच करेंगे। एच क्या है आपके पास, देखिए एच हमारे पास है वो फोर्टी, यानी ये फोर्टी, तो ये एच हम यहाँ पर x minus A I by H यानी कि यहाँ फोर्टी लिखा। और ये अज्यूम मीन जो है आपका, हमने अज्यूम मीन मान लीजिए, पहले मैं एक्स आई बता दूं चालीस, अज्यूम मीन हम इस तरीके से लेंगे क्योंकि फोर थ्री थ्री हम एज्यूम मीन अगर मान लीजिए 160 लेते हैं, या आप जो आपकी मर्जी हो, इसमें कोई इसमें वो नहीं है, 120 लेके चलिए तो भी क्या आता है आप देखिए, 40 माइनस वन ट्वेंटी हो गया 80, 80 डिवाइड बाय 40, तो आपका माइनस दो आ रहा है। एक काम करते हैं थोड़ा और इसमें फेरबदल करते हैं, इसको 160 लेते हैं, तो 40 माइनस एक सौ साठ डिवाइडेड बाय 40 हो गया 120, और ये 40 माइनस थ्री हो गया ये। तो ये ठीक रहेगा मुझे लगता है, एकदम मिडिल लेना, क्योंकि दोनों ही मिडिल में आ रहे हैं, तो 160 ले लीजिए, 120 भी ले सकते हैं, चाहे 120 लेंगे तो ये संख्या सीट चेंज हो जाएगी, ये माइनस टू हो जाएगी। तो आप समझ गए क्या किया मैंने, मैंने क्या किया कि ये जो चीज थी वो तो बनी थी, इन दोनों को जोड़ दिया, डिवाइड बाय टू कर दिया, यहाँ लिख दिया, इसे सबके साथ किया। फिर हमने यहाँ पर यू आई निकालने की कोशिश की, एक्स आई मतलब ये सारे एलिमेंट, ए हमने अज्यूम मीन 160 ले लिया और डिवाइड बाय एच करें यानी 40, तो हर एक मैंने आपको निकाल के दिखा दिया ये वाला 40 माइनस वन सिक्सटी बाय 40, ऐसी बाकी निकाल लेंगे। अब आप क्या करेंगे, यू आई और इस फ्रीक्वेंसी, ये एफ है, ये यू आई, इनको मल्टीप्लाई करेंगे, seven minus three twenty one, five minus two ten, minus ten, sixteen minus one minus sixteen, twelve और जीरो जीरो, ट्वेल्व और zero zero, two and one two, three and two six. अब सिग्मा एफ निकाल लीजिए पैंतालीस, sigma U I F I निकाल लीजिए माइनस थर्टी नाइन आएगा, ये आ गया आपका। अब मीन कैसे निकलेगा, मीन का मतलब होता है अज्यूम मीन हमने 160 लिया था, A plus sigma F I U I जो हम यहाँ निकाल चुके, यहाँ पर sigma F I U I ये माइनस थर्टी नाइन निकाल चुके, और divide by sigma F I जो हम यहाँ पैंतालीस निकाल चुके, इंटू एच क्लास इंटरवल चालीस, यहाँ रख दीजिए, आपको जो मीन है वो आपका one twenty five point thirty three आ जाएगा। ये हो गया। अब मीडियन के लिए फिर से टेबल बनाइए, टेबल तो आपकी बनी हुई है, तो ये तो आपके पास सारी संख्या ये तो थी ही थी। अब इसमें क्या करेंगे, हम इसके निकालेंगे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी मतलब सात और पांच को, यहाँ सात और पांच को ऐड करिए बारह लिखिए, सात पांच और सोलह को ऐड करिए यहाँ लिख दीजिए, सात पांच सोलह बारह को ऐड करिए यहाँ लिख दीजिए, सात पांच सोलह बारह ये दो को रखिए यहाँ ऐड करिए, सात पांच सोलह बारह दो तीन लिखिए पैंतालीस, ये पैंतालीस आना चाहिए आपको। तो ये क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हो गई। अब इसमें देखिए कि एन आपका जो है, ये जो 45 है, ये 45 दिया हुआ है, तो ये आपका एन मान लीजिए फोर्टी, फोर्टी फाइव। अब एन बाई टू करिए, फोर्टी फाइव बाई टू कितना होता है, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। अब ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव किस में आ रहा है, किस क्लास में आ रहा है, ये आपको देखना है कि ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव मेरा किस क्लास में आ रहा है। तो यहाँ ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव मेरा बन रहा है इस, इस क्लास में, बाईस दशमलव पांच मेरा किस क्लास में बन रहा है, सौ, यहाँ देख रहे हैं ना, अट्ठाईस के पहले आता है, अट्ठाईस के पहले ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव आता है, तो वो इस क्लास में आ रहा है, सौ और एक सौ चालीस के बीच में। तो ये आपका क्लास हो गया, मीडियन क्लास ये हो गई। तो इसकी फ्रीक्वेंसी देख लो आप क्या है, ये फ्रीक्वेंसी होगी सोलह, फ्रीक्वेंसी हुई सोलह, इसका जो क्लास इंटरवल है वो तो खैर चालीस है ही। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जो है इसके पहले वाली हम लेते हैं, यहाँ वाली, ध्यान रहे, ये लेते हैं बारह, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी इसकी बारह हो गई। और आपका जो लोअर लिमिट है सौ, फॉर्मूला क्या हो गया, फॉर्मूला हो गया आपका L plus N by two minus C F by F into H. L lower limit हमने, मैंने बताया सौ, एन बाई टू आप करेंगे फोर्टी फाइव बाई टू जो कि twenty, twenty two point five हम निकाल ही चुके थे। कम्युनिटी फ्रीक्वेंसी मैंने आपको बताया था उसके पहले वाली ली जाती है, बारह हो गया। और यहाँ पर एफ फ्रीक्वेंसी आपकी इसकी सोलह हम निकाल चुके हैं, ये फ्रीक्वेंसी इसकी सोलह हो गई ये वाली, और फिर यहाँ पर मल्टीप्लाई बाई चालीस, ये आपका निकल के आ जाएगा one twenty six point two five. तो ये बात हुई इस पूरे पेपर की दो हज़ार बीस में जो आया था। कोई समस्या हो, कोई परेशानी हो तो ज़रूर बताएं, और all the best, take care.